नमस्कार, मैं अभिषेक मिश्रा, टीम CLC. आज हम लोग बात करेंगे ACT 2023 की। इसमें ऑर्गेनिक क्वेश्चन के सोल्यूशन करेंगे अपने। तो बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है। An alkane X contain 5 1 degree, 2 2 degree, 1 3 degree and 4 4 degree carbon atom. तो the IUPAC name of X is, ये X दे रखे हैं अपने ऑप्शन में चले जाएंगे। 2 4 4 trimethyl hexane, 1 2 3 4 5 6, क्या कहा है 2 1 2 3 4, आराम से ऐसे बना लिया, ऑप्शन में गए। अब यहां देखो ये क्या है 1 डिग्री, ये क्या है 1 डिग्री, ये क्या है 3 डिग्री, ये क्या है 2 डिग्री, ये क्या है 1 डिग्री, ये क्या है 1 डिग्री, ये क्या है 2 डिग्री, ये क्या है 1 डिग्री। और कार्बन सीधे एक कार्बन से अटैच है तो 1 डिग्री, ये क्या है 4 डिग्री, ठीक है। तो अगर कार्बन एक कार्बन से तो 1 डिग्री, 2 से है तो 2 डिग्री, 3 से 3 डिग्री, 4 से 4 डिग्री, ठीक है। यही अपने बात करनी है। 5 1 डिग्री है इसमें, 2 1 डिग्री बिल्कुल है, 3 1 डिग्री ये हो गया, हाँ सही है ना, और 4 डिग्री 1 कार्बन है ये। तो आंसर तो हमें मिल गया। इसमें ये लेते कहीं कहीं देखो 4 4 डाई मिथाइल हेप्टेन अगर है, 4 4 है तो ये 4 डिग्री तो मिल जाएगा, लेकिन यहाँ 3 डिग्री नहीं मिलेगा, इसलिए ये कट हो गया, यहां सब ये होंगे नहीं, ठीक है। तो स्ट्रक्चर देखा, आराम से कूल होके बना लिया, सिंपल सा question. Next question, the number of isomeric alkene with molecular formula C5S10। पहले आराम से क्वेश्चन देख लो आप, क्वेश्चन देख लिया। सबसे पहला काम हम इसमें क्या करेंगे, इसकी डीयू निकालेंगे। क्या करेंगे, इसकी डीयू। तो जब डीयू निकालेंगे C5S10 DU C5S10, इसका एल्केन कितना हो जाएगा C5S12, 12 10 माइनस करेंगे 2, 2 बाई 2 1। और एक फॉर्मूला भी बताया गया है 2C plus 2 plus H minus N minus X by 2, यही लगा देना। तो इसकी डीयू आ गई 1, डीयू आ गई इसकी 1, क्या आ गई डीयू 1, डीयू 1 आ गई, मतलब या तो एक डबल बॉन्ड होगा या फिर एक रिंग होगा। हमें सिर्फ एल्कीन बताना है, क्या बताना है, सिर्फ एल्कीन, मतलब डबल बॉन्ड को, रिंग को हमें कंसीडर नहीं करना। तो सीधे बात बन गया 1 2 3 4 5, ये बन गया, बोलो 1 2 3 4 5, ये बन गया।
यही बने, क्योंकि रिंग लेना ही नहीं अपने को, तो हो गए। अब ये देखो टेकिंग स्टीरियो आइसोमर, ये खास बात कहती है, तो आप इसमें देख लो कौन जी आई शो करेगा कौन नहीं। ये जी आई शो करेगा नहीं तो इससे एक, ये जी आई शो करेगा, यहां से दो हो जाएगा सिस ट्रांस, ये भी नहीं करेगा, एक एक एक, आंसर क्या हो जाएगा सिक्स। कितने हो जाएंगे बेटा सिक्स, सी आंसर हो गया। आराम से पहले देखो ऑप्शन में गए, आराम से डीयू निकाली, उसका आपने बनाया, हो गई बात, ठीक है। नेक्स्ट चले क्वेश्चन, कोई डाउट? ठीक है, सिंपल सी बात है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, बच्चों ने इसको सही भी किया है। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हम्म, at zero degree one equivalent bromine is added to four hexadiene to produce four five dibromo two hexene and its isomer X. सही बात है, रुक जाओ, सीधे ले लिया, ये खुद ही कह दिया है, ब्रोमिनेशन किया, बी आर टू वन इक्विवेलेंट लिया और कह रहा है टू फोर हेक्साडाइन बना, two four hexa, two four hexadiene to produce क्या बना है, ठीक है, ये नहीं, ये ऐसे बनाया और यहां कर दिया बी आर, यहां कर दिया B R, four five one two, bromine कितना है टू फोर हेक्साडाइन, टू फोर हेक्साडाइन है ना, टू फोर हेक्साडाइन ये बनाते हैं, रुक जाओ मिटाएंगे नहीं, one two three four five six, ये है अपना काम। हम्म, इसको कट करते हैं, ये साइड में कर दो इसको, ठीक है। तो इसकी करते हैं बी आर टू, आराम भाई। हम्म, तो कह रहा है बना है फोर फाइव, तो ये तो ऐसे रहने देते हैं, ये ऐसे, यहां कर दिया बी आर, तो one two three four five six, ठीक है, four five dibromo two hexene. हम्म, यही बात तो है, four five dibromo two hexene. अब इसका कह रहा है कि इसका आइसोमर, ये तो बना दिया आपने, काम कर दिया। अब इसमें क्या कह रहा है देखो, आइसोमर इसका बताना है, तो इसका आइसोमर के लिए क्या करोगे, हम्म, इसका आइसोमर one two three four five six, यही हुआ, ठीक। आइसोमर के लिए क्या करोगे, रुक जाओ, क्या किया हम बता रहे हैं, क्या किया हम बता, रुको, इसको क्या किया, ये इधर और ये इधर, वन फोर एडिशन कर दिया, तो वन फोर एडिशन देखो ये बन गया। तो इसका नाम क्या है, one two three four five six. तो इसको सीधे बना लिया है, ये के बनाया, इसका आइसोमर ये बन गया। एक तो ये वन टू एडिशन कर दिया सीधे यहीं पे, तो ये बना दिया, ये उसने लिख दिया है। और एक हमने इसका क्या किया, वन फोर बन दिया, वन फोर प्लस और माइनस सीधे लगा दिया। अब आंसर इसका क्या होगा, टू फोर फाइव पे क्या है, डाइब्रोमो हेक्सेन। क्वेश्चन देखो साफ साफ समझ गए, पहले रुक जाओ। ये लिया, ये तो, ये तो होगा नहीं, ये तो खत्म है, क्योंकि यहाँ छह कार्बन है ना, छह लिया, बी आर टू किया, वन टू एडिशन ये बना दिया। अब कह रहा है इसका आइसोमर, वो कह रहे इसका आइसोमर, तो इसका एक वन टू प्रोडक्ट बनाया और एक वन फोर, वन फोर वाला हमारा आंसर हो गया वन टू थ्री फोर। तो आंसर कौन सा होगा, बी। चले नेक्स्ट, ठीक है, शानदार question. Which of the following is example of an acetal. Acetal समझ लो पहले सीधे बात, एक कार्बन हो, एच हो, मिनिमम एक एच हो और उस पर दो ओ लगे हों, बस बात कहानी है। कार्बन हो, सुन लो फिर दोबारा, वन कार्बन मिनिमम वन हाइड्रोजन उससे अटैच है, हम्म, और दो ओ लगे हों। चलो आ जाओ, पहला ऑप्शन है सी है, वन हाइड्रोजन है, टू ऑक्सीजन है, बोलो बेटा ठीक। यहां भी सी, अरे भाई दो हाइड्रोजन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ये भी हो गया। इस पर नहीं है, ये भी नहीं है, तो आंसर वन एंड टू। बोलो भाई सही है। एसिटल समझ गए, एक कार्बन हो, दो ऑक्सीजन लगे हो और मिनिमम एक हाइड्रोजन हो, दो हो तो और ठीक, कोई दिक्कत नहीं। हाँ, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, ठीक है। Question number five, the compound which can be produced by double aldol condensation of one phenyl one two propane dione, ठीक है, वन फेनिल, तो P H one phenyl one two propane dione, ये तो हमने लिख दिया स्ट्रक्चर। बोलो अब इसका करना है अपने को एल्डोल, सही है। फिर P H C double bond O C double bond O C S three, पहले इतना ध्यान से देखो, सही है। अब इसका कराना है तो यहां से आपने लिया acidic hydrogen C H two minus, attack कराया इस पे, तो P H C direct O H O H, अरे माइनस प्लस, तो सी ओ एच, ओ के पास एच चला गया, C O C S three, हम्म, और ये आ गया तुम्हारा C H two C double bond O C double bond O और यहां पी एच। बोलो, देख लो इसको ध्यान से पहले, हो गया। अब इसकी जो ये हो गया, पहले ये पहले देख लो, कंडेंसेशन बाद में कर लेंगे, पहले इतना देख लिया। अब ये फिर एसिडिक हाइड्रोजन और अटैक करा दिया इस पे, बोलो तो देखो इधर one two three four five one, ऐसे यहां से गिनो, one two one two three four five और प्लस माइनस सिक्स, ऐसा आ जाएगा ना, ओ माइनस प्लस। फिर चलो आराम से इसको ध्यान से देख लो। अब ये देखो, यहां देखो सी डबल बॉन्ड ओ है, यहां सी डबल बॉन्ड ओ है, O H P H O H P H, ठीक है, देख लो भाई। अब यहां से एच टू निकाल दो, ओ एच यहां से, एच यहां से, ओ एच यहां से, एच यहां से, ध्यान से पहले देख लो। हम्म, ये इस पर करेंगे, छह की रिंग बन जाएगी, ये डबल बॉन्ड हो, कंडेंसेशन किया, यहां से ये बन गया। क्या किया क्लियर सुन लो भाई, ये स्ट्रक्चर लिख दिया, इस पर अटैक किया, ओ माइनस प्लस, ये पूरा ऐसे लिख दिया, फिर इसका माइनस चार इस पर अटैक किया, छह की रिंग बन गई, दो सीओ हो गया, और अपने देखो पी एच ओ एच, ये देखो सीओ के जस्ट बगल में जो कार्बन था ना, वहीं पे क्या लगा है O H P H, C H के जस्ट बगल में ओ एच पी एच, अरे सीओ के जस्ट बगल में फिर ये ओ एच हो जाएगा ना, ओ एच पी एच, ये लिख दिया। अब यहां से एच टू निकाल दिया, ठीक है। तो आंसर कौन सा जा रहा है, फर्स्ट पी हो गया ना, पी आंसर हो गया और ए है आंसर, ठीक है। नेक्स्ट चलें, देख लो पहले इसको आराम से देखो, पहले देख लिया। Next question, two two dimethyl one three propane diol, propane diol, two two dimethyl one three propane diol, two three dimethyl one three, कुछ ऐसा बनाना है, टू थ्री है, टू टू है, सही सही बनाया, टू टू डाइमेथिल प्रोपेन। इसकी क्या कहते हैं, टू मेथिल प्रोपेनॉल। पहले आराम से देखो, C S three C H C S three C H O, वही जो पांच नंबर था वो थोड़ा बड़ा था क्वेश्चन, ये है यहाँ एस सी एच ओ, हम्म, वैसे देखो नॉर्मली इसको कई जगह लिखा जाता है कि ये एल्डोल तो दे देगा, एल्डोल कैनिजारो दोनों देने वाला है। तो यहाँ से एसिडिक हाइड्रोजन निकाला, इस पर अटैक किया, माइनस और ये प्लस, तो ये बन गया सी एस, हम्म, ये हो गया, रुको सी एच ओ माइनस, तो C S three C C S three, और ये हो गया C H two O H, और ये हो गया C H O, minus plus किया, ये एच उसके पास चला गया तो C H two O H हो गया, ये सी एच ओ, तो ये हो गया क्रॉस एल्डोल। पहले कहीं क्रॉस एल्डोल, पहला तो हो गया क्रॉस एल्डोल। अब इसकी करा दो S C H O cross Cannizzaro, हाँ, तो बड़ा वाला रिड्यूस हो जाएगा और छोटा वाला क्या हो जाएगा, ऑक्सीडाइज। तो ये हो जाएगा यूँ C H two O H, ये भी क्या हो जाएगा C H two O H plus S C O N A, S C O minus salt बना लो बस। हाँ, तो ये बन गया ना। तो कैसे बना ये, cross aldol and cross Cannizzaro. Answer कौन सा गया, सी। ठीक है, नेक्स्ट सिंपल सा काम, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन दे रखा है और पीसीसी के साथ रिएक्शन, तो ठीक है, आर आर है, ये है। अब हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन में डबल बॉन्ड के अक्रॉस OH वहां जाता है जहां हाइड्रोजन के नंबर अधिक होते हैं, इसमें दोनों जगह सेम है तो कहीं लेके चले जाओ, तो PH C H O H PH। अब पीसीसी वन डिग्री अल्कोहल को एल्डिहाइड, याद करो वन डिग्री अल्कोहल को एल्डिहाइड, टू डिग्री अल्कोहल को कीटोन में Best है भी वन डिग्री अल्कोहल को एल्डिहाइड में चेंज करना। ये आर है ना, पीएच नहीं है, आर है ना, आर लिखा ना, ये आर करना है। हम्म, अब R C double bond O C H two R, कौन सा आंसर भैया, B. Find out the product in the following reaction. Reaction कौन सी है, वुल्फ किश्नर, और साथ में डाइथिलीन ग्लाइकोल हीट एक्सेस में रखना केओएच, मतलब अल्कोहलिक केओएच। क्या होता है वुल्फ किश्नर में, सीओ किसमें जाता है, सी एच टू में, ये किसमें चेंज हो जाएगा, सी एच टू। और जो अल्कोहलिक केओएच है वो क्या करेगा, एच सी एल निकाल देगा। हम्म, अल्कोहलिक केओएच क्या करेगा, एच सी एल निकाल देगा। तो सीओ सी एच टू में गया और ये सी एल निकलेगा, तो यहाँ कॉन्जुगेटेड डाइन। ठीक है, बोलो सही है। तो वुल्फ किश्नर सीओ को सी एच टू और अल्कोहलिक केओएच एच सी एल निकल गया। ठीक है, ये देखो the product obtained on the reaction by benzene के ऊपर बेंजीन, बेंजीन के ऊपर बेंजीन है, क्या हो जाएगा, ऑर्थो एंड पैरा डायरेक्टिंग। जो concentrate H N O three H two S O four है ना, उससे जो इलेक्ट्रोफाइल होगा वो एन ओ टू प्लस होगा और वो कहां ले जाएगा, ऑर्थो और पैरा पे। तो ये इसका पैरा और ये ऑर्थो हो गया आंसर सेट। ठीक है, नेक्स्ट, हाँ इसको देखिए, क्लोरिनेशन ऑफ प्रोपेन। ठीक है, तो आराम से प्रोपेन लिखो, C H three C H two C H three, और इसका क्या करना है, डाइक्लोरिनेशन करना है। ठीक है, तो डाइक्लोरिनेशन करोगे तो C H three C H two C H C L C L plus C H three C H C L C H two C L plus C H two C L C H two C H two C L plus C H three C C L C L C H three. ठीक है, one of them is optically, ऐसे सीधे देखो इसमें कोई ऑप्टिकली, ये एक ऑप्टिकली एक्टिव है, हम्म, ये एक ऑप्टिकली एक्टिव है। अब आगे कह रहा है the number of trichloro product possible of the optically active compound product. सुनो उधर, हेलो, ये देखो यही तो है, ये है, इसकी अपने क्या करना है, ट्राइक्लोरो। लेकिन यहां उसने लिख दिया है देखो optically active dichloro excluding stereo, यहां पे नहीं देखनी है स्टीरियो। तो ये हो गया काम, Cl एक ये बना दिया प्लस ये बना दिया, ये बना दिया, बोलो कितने हुए आंसर, थ्री, यही तो बनेंगे, देख लो साफ साफ। इसका हम डाइक्लोरिनेशन किया, ये ऑप्टिकली एक्टिव है, फिर उसका ट्राइक्लोरो कर दिया। नेक्स्ट, और उसमें स्टीरियो नहीं देखनी है भाई, स्टीरियो नहीं देखनी है। नेक्स्ट, हाँ, इस पूरे पेपर का ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। हम्म, अगर Na liquid N S three R O S देता तो वही हम इसको कर देते आंसर, लेकिन खैर कोई दिक्कत नहीं। एस टू पी डी सी ये डीएक्टिवेटिंग है, यहां समझ लो कि वो ये normally S two P D C ये सेलेक्टिव रिडक्शन करता है सी डबल बॉन्ड सी का, लेकिन अब इसके अब, और एल एल एच फोर अगर डालते हैं तो ये तो होगा, है, ये डबल बॉन्ड रिड्यूस, रिड्यूस हो जाएगा। हम्म, Z N H G S C L ये तो वैसे नहीं, सी ओ किसमें चेंज करता है, सी एच टू। तो अब अगर जो किसी को ये बात पर लेना पड़े तब तो answer L I L S four, otherwise S two P D C deactivated है, हाँ, तो ये डबल बॉन्ड को रिड्यूस नहीं करेगा। हम यहां मान के चल रहे हैं यहां सल्फर या क्यूनोलिन है, हम्म, तो ये क्या करेगा, इसको किसमें चेंज कर दोगे, OH में।
तो आंसर कौन सा जाएगा? ये, यही है। अगर इसको कोई L I L S four भी देखो अब ऑप्शन के ऊपर है, वैसे L I L S four भी आंसर जा सकता था अगर जो ये वाला अवॉइड करे तो, लेकिन कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड को, बेंजीन से अगर डबल बॉन्ड है तो उसको L I L S four reduce करता है, इसलिए इसको नहीं दिया। ठीक है, तो एच टू पी डी सी लेके चलते हैं आंसर। ठीक है, नेक्स्ट, हाँ इसमें अपने को मिलान करना है, तो देखो इधर N S two meta directing, C O C L E W G activating C O O H para, गलत है ना, ये मेटा डायरेक्टिंग होता है। एक्स का आ जाओ, हेलोजन ऑर्थो पैरा, ये सही है। N S C O three electron donating group, ये भी सही है। C H O meta directing सही है, सी एस, यही आ गया आंसर। आंसर कौन सा हो गया? बी। ठीक है, सी एच थ्री क्या करता है? इलेक्ट्रॉन देता है। सी ओ एच मेटा डायरेक्टिंग होता है, जितने डीएक्टिवेटिंग ग्रुप होते हैं वो क्या होते हैं? मेटा। आगे चले, ठीक, इसमें ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी, हाँ तो एल्डिहाइड हो गया भाई, हमें क्या देखना ऑर्डर रिएक्टिविटी के लिए? कार्बोनिल, कार्ब जो कार्बन है उस पर पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी देखनी है, तो माइनस प्लस अच्छा है, कीटोन। उसके बाद अब इसमें C O R C O N S two, N R two का प्लस एम अधिक होता है हम्म ओ आर से, तो सी ओ आर और C O N R two, option भी यही है, बी सही है, क्लियर। चलें, को का क्या देखना है आपने? कार्बन पे, ये क्या रेजोनेंस की वजह से यहाँ कम हो जाएगा, इसमें प्लस एम अधिक है एन आर टू में, तो सबसे कम ही हो जाएगा।
हेलो स्टूडेंट्स, हम एसोसिएट ऑफ CHEMISTRY टीचर 2023 का पेपर डिस्कस करेंगे। इस पार्ट में हम केमिस्ट्री के फिजिकल पार्ट को डिस्कस करेंगे। फिजिकल पार्ट्स की बात करें तो फिजिकल पार्ट्स इस पेपर में सेम एज जो एनसीईआरटी बेस्ड होता है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड या JEE स्टैंडर्ड में जो होता है उसी के अकॉर्डिंग पेपर है। पेपर को हम डिस्कस करते हैं। तो सेक्शन फर्स्ट में अपने पास क्वेश्चंस है जिसमें सिंगल करेक्ट ऑप्शन चेक करते हैं। सबसे पहले अपन क्वेश्चन नंबर 14 को चेक करते हैं। The plot of energy, energy per unit area is wavelength of the black body radiations is varies temperature as a given below. The correct option among the following. Dear students, seek ऐसा क्वेश्चंस लास्ट ईयर्स में अपने पास JEE मेन के एग्जाम में भी आया हुआ है और एनसीईआरटी में ये ब्लैक बॉडी रेडिएशंस का ग्राफ अपने पास बना हुआ है। तो बिल्कुल सिंपल टाइप का क्वेश्चन है। फर्स्ट ऑप्शन बोल रहा है कि T1 is greater than T2 is greater than T3, T4, T5।
ये बोल रहा है कि इस ब्लैक बॉडी रेडिएशंस में जो कर्व डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बने हैं, इस कर्व में से T1 टेम्परेचर, इस T2 temperature, T3 temperature, T4, T5, ये वाला इसका ऑर्डर होना चाहिए। ये ऑर्डर होना चाहिए क्या, चेक करते हैं। तो जैसे जैसे अपने पास एनर्जी डेंसिटी, एनर्जी डेंसिटी तभी इंक्रीज होगी जब टेम्परेचर क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो बिल्कुल ये ऑप्शन कैसा हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। सेकेंड ऑप्शन को चेक करते हैं, as temperature increase the wavelength at which the intensity is the maximum shift toward to the higher energy region of the electromagnetic spectrum. जब आप इसका ब्लैक बॉडी का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम डिस्क्राइब कर रहे होते हैं तो ये बोल रहा है कि अगर आप टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो जो आपके पास intensity, uh, the intensity is maximum shift toward to the higher energy region, बिल्कुल हायर एनर्जी रीजन में ये क्या हो जाएगी, शिफ्ट हो जाएगी, हायर एनर्जी रीजन में शिफ्ट हो जाएगी, एनर्जी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। प्लांक कांस्टेंट से भी बता दें E is equal to H nu. तो ये वाला स्टेटमेंट भी करेक्ट हो गया। The radiations of all wavelength are emitted, absorbed, reflected and refracted by the black body radiations. Black body होता है वो एनर्जी क्या करता है, एनर्जी को क्या करता है, वेवलेंथ को इमिट और एब्जॉर्ब करता है। तो ये वाला ऑप्शन क्या हो गया, इनकरेक्ट ऑप्शन हो गया। The total energy density increase as the temperature is decrease. No, temperature decrease करेंगे तो टोटल एनर्जी डेंसिटी भी क्या होगी, डिक्रीज होगी। तो कौन कौन से ऑप्शन सही होंगे, फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन सही होंगे। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ए नंबर ऑप्शन अपने पास सही हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, सेम अपने पास JEE मेन के एग्जाम में पूछा गया है। Next, a student add S gram of the iron Fe powder to dilute HCl and measure the work done by the reactions between the HCl and the Fe is 100 joule. The experiment was conducted at a constant pressure 1 atm and 27 degree centigrade mass of the powder. Dear students, हम खूब सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं। इस टाइप की रिएक्शंस हो रही होती है। Fe अपने पास सॉलिड होता है, Fe अपने पास सॉलिड होता है, HCl अपने पास एक्वस हो गया। इस एक्वस HCl के साथ 2H HCl के साथ रिएक्ट करेगा, क्या बन जाएगा, FeCl2 बनेगा जो एक्वस होगा, प्लस क्या हो जाएगी, H2 गैस रिलीज हो जाएगी। H2 गैस अपने पास रिलीज हो जाएगी और जो गैस रिलीज होगी वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगी, वर्क के लिए रिस्पॉन्सिबल होगी। तो W is equal to यहाँ क्या लिखते हैं, डेल्टा NGRT। जितने मोल यहाँ पे रिलीज हुए होंगे वो मोल किसमें यूटिलाइज होंगे, work done by the system में यूटिलाइज होंगे। वर्क डन कितना हो गया, 1000।
Delta N G gaseous mole of the product, gaseous mole of the product minus reactant. Delta N G calculate कर लेते हैं। डेल्टा एनजी, डेल्टा एनजी होगी वो मोल ऑफ H2 के इक्वल होगा। आर अपने पास हो गया 0.08212 और टी कितना हो गया अपने पास 300 केल्विन हो गया। यहां से डेल्टा एनजी को मैंने कैलकुलेट किया तो यहां से डेल्टा एनजी अपने पास 0.4 आ गया। तो मोल ऑफ एफईबी कितने होंगे? मोल ऑफ एफईबी 0.4 होंगे। तो mole of FeB, mole of Fe कितने हो जाएंगे? 0.4। Fe के मोल आगे तो हम मास कैलकुलेट कर सकते हैं क्या? बिल्कुल, 0.4 is equal to W divided by 56। तो W is equal to कितना हो गया अपने पास? 22.4 ग्राम हो गया। तो ये 22.4 ग्राम हो गया। तो अपने पास आंसर क्या हो जाएगा? ए आंसर अपने पास हो जाएगा। Okay, next, antacids are medicine they temporarily, temporarily neutralize the acid in the stomach. जो हम एंटासिड्स टेबलेट लेते हैं वो स्टोमच में जो HCl होता है उसको न्यूट्रलाइज करता है and prevent the volume of the antacid syrup contain 2.9 gram magnesium hydroxide per, per 100 ml per 10 ml given below a patient whose the stomach, stomach contain 2 liter of the gastric juice with HCl, 2 liter of the, dear students, यहाँ 100 ml अपने को पेपर में गिवन है, तो मिसप्रिंटिंग है जिसमें यहाँ पेपर में कितना गिवन है, 100 ml अपने पास गिवन है। Gastric juice with the HCl concentration of 6 into ten to power minus three M. तो हमें ये कैलकुलेट करना है। डियर स्टूडेंट्स, जो अपने पास HCl है, इस HCl को कौन न्यूट्रलाइज कर रहा है? एंटासिड मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड न्यूट्रलाइज कर रहा है। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड न्यूट्रलाइज कर रहा है तो ये क्या बन जाएगा? MgCl2 बन जाएगा प्लस H2 रिलीज हो जाएगा। हम इस क्वेश्चन को चाहे तो मोल कॉन्सेप्ट से सोल्व करें, चाहे इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट से सोल्व करें, दोनों से आंसर क्या रहेगा? सेम। मैं यहां से आपको इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट से सोल्व करते हैं, ठीक है। अपने पास इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट से सोल्व करें तो जितने इक्विवेलेंट इसके यूज होंगे उतने ही इक्विवेलेंट इसके यूज होंगे। ये अपने पास N1 V1 equal to क्या हो जाएगा? N2 V2 हो जाएगा। H प्लस आयन की कंसंट्रेशन है 6 into Six into ten to power minus three, कितना लीटर हो गया? 2 लीटर हो गया। इसकी कंसंट्रेशन हम कैलकुलेट कर सकते हैं, कितना हो गया? N is equal to अपने पास 2.9, इसका मोलर मास हो गया 58, इसका मोलर मास 58, तो ये कितना हो जाएगा? इक्विवेलेंट मास 58 डिवाइडेड बाई 2, कितना एमएल हो गया? 100 एमएल मल्टीप्लाई बाई 1000। ये इसकी कंसंट्रेशन हमने डिटरमाइन कर ली। इसका वॉल्यूम हमें कैलकुलेट करना है, तो ये वॉल्यूम अपने पास किसमें आएगा? लीटर में आएगा। इस वॉल्यूम को एमएल में, इस वॉल्यूम को कैलकुलेट करना है तो अपने पास वॉल्यूम आप लीटर में कैलकुलेट करेंगे और लीटर में कैलकुलेट करके इसे 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वॉल्यूम अपने पास कितना आ रहा है? 12 एमएल अपने पास वॉल्यूम आ रहा है। तो अपने पास कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? 12 एमएल, सी ऑप्शन अपने पास करेक्ट हो जाएगा। ओके, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से रिलेटेड अपने पास क्वेश्चन है। A half cell reaction represent by the first given below. ये कोई हाफ सेल है वो इससे रिप्रेजेंट गिवन है। एफई हाइड्रोक्साइड, फेरस हाइड्रोक्साइड है वो एफई में कन्वर्ट हो रहा है, मतलब यहाँ एफई का रिडक्शन हो रहा है, एफई का रिडक्शन हो रहा है, ठीक है। Take place two different electrochemical cell first and second in which the other half cell reactions first and second third respectively. ये Al है वो Al में कन्वर्ट हो रहा है और ये the correct statement represent to the redox reaction in cell first and second. Means क्या हो रहा है कि अपने पास ये अगर इन दोनों के साथ मिलकर सेल बनाए तो किस कंडीशन में ये अपने पास सेल बन पाएगा, ठीक है। मतलब स्पॉन्टेनियस सेल होगा। स्पॉन्टेनियस सेल के लिए delta G is equal to minus N F of N F of E cell होता है और डेल्टा जी नेगेटिव होना चाहिए तो ई सेल कैसा होना चाहिए? पॉजिटिव होना चाहिए। अब किस केसेस में ई सेल पॉजिटिव आएगा? अगर फर्स्ट वाले को इसके साथ अपन सेल बनाते हैं तो ई सेल क्या होना चाहिए? पॉजिटिव होना चाहिए। और ई नॉट ऑफ सेल अपने पास हो जाएगा standard oxidation potential of anode plus standard reduction potential of cathode, जिसे आप अपनी लैंग्वेज में E right minus E left भी लिख सकते हैं। अगर ये फर्स्ट वाले इन दोनों सेल का ई सेल पॉजिटिव आना है तो ई सेल पॉजिटिव कब आना सकता है? जब ये तो क्या हो जाए, इसका क्या हो जाए, ये रिड्यूस हो रहा है, इसका ऑक्सीडेशन हो जाए, ऑक्सीडेशन हो जाएगा तो ये 1.7 हो जाएगा, प्लस इसका रिडक्शन हो जाए तो ये 0.9 हो जाएगा और ये कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो कौन सा फर्स्ट सेल में क्या होना चाहिए, Fe क्या होना चाहिए, रिड्यूस होना चाहिए, ऑक्सीडाइज। Fe क्या होना चाहिए, रिड्यूस होना चाहिए। ठीक है, सेकंड सेल की बात करें तो Fe इसके साथ मिलकर सेल बना रहा है, तो अपने पास वही क्या होना चाहिए, standard oxidation potential of anode plus standard reduction potential of cathode होना चाहिए। किस सिचुएशन में ये पॉजिटिव आएगा, जब ये पॉजिटिव आएगा, जब ये तो किसका काम करे, ये तो अपने पास क्या हो, ये अपने पास ऑक्सीडाइज हो, ऑक्सीडाइज हो, इसका मतलब ये 0.9 हो जाएगा, 0.9 और ये रिड्यूस हो तो ये कितना हो जाएगा, ये रिडक्शन के लिए दे रखा है, तो ये अपने पास माइनस जीरो पॉइंट सेवन हो जाएगा। तो ऑल ओवर कैसा आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा। तो यहाँ क्या होना चाहिए, ऑक्सीडाइज होना चाहिए। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो रहा है, डी ऑप्शन अपने पास करेक्ट ऑप्शन हो रहा है। बिल्कुल गैल्वेनिक सेल के इंट्रोडक्शन से क्वेश्चन है। Okay, the following are the concentration versus time plot reactions and product represent by the reaction. The curve temperature quantitatively are represent. अपने पास कोई रिएक्शंस है L gas plus 2M gas equal to N gas plus 3O gas. बिल्कुल सिंपल कंसंट्रेशन और टाइम के बिटवीन कर्व है। एक सिंपल अपने को केवल ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन गिवन है। अपने पास L का 1 मोल यूटिलाइज हो रहा है तो M के कितने मोल यूटिलाइज होंगे, 2 मोल यूटिलाइज होंगे। अगर इनिशियल कंसंट्रेशन सेम हो तो इनिशियल मोल सेम है, कंसंट्रेशन सेम है, तो किसकी कंसंट्रेशन ज्यादा डिक्रीज होगी, M की कंसंट्रेशन ज्यादा डिक्रीज होगी। तो हमें किस किस के बारे में पूछा है, M और N के बारे में गिवन है, M और N के बारे में। तो M के लिए कौन सा रिप्रेजेंट कर रहा है, M के लिए V वाला कर्व है, क्योंकि कंसंट्रेशन डिक्रीज तो होगी बट इसके कितने मोल, इसके 1 मोल के लिए इसके 2 मोल यूटिलाइज होंगे। तो ये वाला V वाला कर्व किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, M को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब N और O इंक्रीज तो होंगे बट मोल किसके ज्यादा इंक्रीज होंगे, O के ज्यादा इंक्रीज होंगे। तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, अपने को यहाँ N, N किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, Y किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, N को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो कौन सा हो जाएगा करेक्ट, सी ऑप्शन अपने पास करेक्ट ऑप्शन। एक सिंपल मोल का इन मोल के अकॉर्डिंग ग्राफ को क्या करना है, रिप्रेजेंट करना है। Okay, next, Dear students, photochemical reactions में अपने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का क्वेश्चन है। ये अपने पास एटॉमिक स्ट्रक्चर से सेकंड क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। एटॉमिक स्ट्रक्चर की बात, current produced due to the photoelectric effect increases with increase in the frequency of the incident light. अगर इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करेंगे तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में अपने पास क्या इंक्रीज हो पाएगा? फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में अपने पास जो इंक्रीज हो पाएगा, इंसिडेंट लाइट इंक्रीज करेंगे तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में जो इंक्रीज होगा अपने पास यहाँ पे अगर फ्रीक्वेंसी, तो पोटेंशियल इंक्रीज होगा, लाइट इंक्रीज नहीं होगी, इंक्रीज नहीं होगी, करंट इंक्रीज नहीं होगी। Increase with the increase the intensity, intensity increase करेंगे तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, ज्यादा इमिट होंगे। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा इमिट होंगे तो करंट भी क्या हो जाएगी, ज्यादा इंक्रीज हो जाएगी। तो ये ऑप्शन सही हो सकता है, ठीक है। Decrease with time of the radiations, अगर रेडिएशंस का टाइम डिक्रीज कर देंगे तो इलेक्ट्रॉन क्या, क्या होंगे, कम रिलीज, रिलीज होंगे, तो करंट भी क्या होगी, कम फ्लो होगी। Is it independent on the intensity of the incident radiations? No, independent नहीं होता है। अगर आप फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में अगर जो आप इलेक्ट फोटोन जो प्रोवाइड कर रहे हो वो किससे ज्यादा है, वर्क फंक्शन से ज्यादा है, तो इस पे डिपेंड नहीं करेगा। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, बी ऑप्शन अपने पास करेक्ट हो गया। Okay, the property of the radiation is not different at the various region of the electromagnetic spectrum. Dear students, electromagnetic spectrum अलग-अलग टाइप का होता है, जिसमें अपने पास यूवी रेज भी होती है, अपने पास एक्स रेज भी होती है, अपने पास गामा रेज भी होती है, अपने पास विजिबल रीजन भी होता है, आईआर रीजन भी होता है, माइक्रोवेव्स भी होती है, मैक्रोवेव्स भी होती है। एनर्जी होती है E is equal to H C upon lambda. Lambda difference होता है तो एनर्जी अपने पास डिफरेंट होती है। Frequency nu is equal to C by lambda. और वेलोसिटी सारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस होती है, इनकी वेलोसिटी क्या होती है, सेम होती है। तो कौन सेम हो जाएगी, वेलोसिटी अपने पास सही हो जाएगी। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन अपने पास करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट चेक करते हैं।
हेलो दोस्तों, myself Parsi Deviwal, team chemistry CLC Sikar. आज CLC के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे हम आपके लिए लेके आए हैं नेशनल स्टैंडर्ड एग्जामिनेशन केमिस्ट्री के पेपर का सॉल्यूशन।
IAPT chemistry बोल दो या उसका सॉल्यूशन। तो इस पेपर में इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का जो पार्ट है वो मैं यहाँ डिस्कस करने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जो पेपर का लेवल है पहले वो मैं बता देता हूँ। पेपर का लेवल एडवांस लेवल का है और काफी कंसेप्चुअल क्वेश्चन आए हुए हैं। तो सबसे पहले इनऑर्गेनिक का पहला क्वेश्चन है वो है the ligand with which the homoleptic octahedral complex of CO plus three will be most stable, कि किस लिगेंड के साथ ये कॉम्प्लेक्स ज्यादा स्टेबल होगा। तो हमें पता है कि यदि किलेशन बढ़ता है, किलेशन यदि इंक्रीज होता है तो स्टेबिलिटी इंक्रीज होती है। अब हम बात करें यहां जो हमें सबसे पहला लिगेंड दिया हुआ है ethylene diamine tetra acetate ion, EDTA जिसको हम बोलते हैं, ये हेक्साडेंटेड लिगेंड है। ये कौन सा लिगेंड है? हेक्साडेंटेड लिगेंड है। जो दूसरा दिया हुआ है diene N two amino ethyl one two ethane diamine, ये वाला लिगेंड कौन सा है? N H two C H two C H two N H C H two C H two और एन एच टू। और यहां बोला है diene N two amino ethyl, यहां पे ये वन और ये टू, ये वाला एमिनो इथाइल ग्रुप हो गया, ये वाला एमिनो इथाइल ग्रुप हो गया। तो ये डेंटिसिटी की बात करें तो ये तीन जगह से डेंटिसिटी शो कर सकता है, तो ये हुआ आपका ट्राइडेंटेड। अगर बात करें एथेन वन टू डाई एमीन की, तो ये तो वेल नोन लिगेंड है, और ये N H two C H two C H two N H two, ये आपका हुआ बाइडेंटेड। और अमोनिया जो है वो है मोनोडेंटेड लिगेंड। हमें पूछा है कि स्टेबिलिटी ज्यादा कहां आएगी, तो हम, मैंने बोला किलेशन अगर बढ़ेगा तो स्टेबिलिटी बढ़ेगा, तो denticity, denticity of ligand minus one equal to chelate ring, chelate ring. जितनी ज्यादा डेंटिसिटी है, तो अगर मैं बात करूं तो यहां किलेट रिंग कितनी बनने वाली है, तो इस लिगेंड की डेंटिसिटी है सिक्स हेक्साडेंटेड, तो यहां रिंग बनेगी फाइव।
यहां पे ट्राइडेंटेड लिगेंड है और दो लिगेंड कंज्यूम्ड होंगे क्योंकि कोऑर्डिनेशन नंबर हमें कितना करना है, सिक्स करना है, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स दिया हुआ है, तो एक ये ट्राइडेंटेड लिगेंड दो रिंग बनाएगा। डेंटिसिटी ऑफ लिगेंड, लिगेंड की डेंटिसिटी तीन है, माइनस वन दो, तो दो लिगेंड कितने बनाएंगे, चार, तो इसमें बनेगी चार रिंग। इसमें ये एक लिगेंड एक रिंग बनाएगा और तीन लिगेंड लेने पड़ेंगे, तो यहां बनेगी थ्री रिंग, और इसमें रिंग का फॉर्मेशन होगा नहीं। तो सबसे ज्यादा किलेट रिंग कहां बन रही है, इथाइलिन डाइएमिन टेट्राएसिटेटाइन में। तो मोस्ट स्टेबल होमोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स जो होगा वो ए कंडीशन में होगा, तो आंसर विल बी ए। इस क्वेश्चन का आंसर जो आएगा वो ए आएगा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following property may have positive value of del H. तो देखो लैटिस एंथैल्पी, सबसे पहला लैटिस एंथैल्पी क्या है, when gaseous cation and gaseous anion contact to each other ionic solid compound बनता है और during this some amount of energy release होता है जिसका नाम है लैटिस एनर्जी। सिंस ये एनर्जी रिलीज हुई है इसलिए यहां जो डेल एच जो आएगा वो आएगा नेगेटिव। ठीक है, इस कंडीशन में अब यहां बोला which of the following property may have positive value of del H. अब अगर मैं इस सॉलिड को वापस से ब्रेक करूं कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल केटाइन और एनाइन में, तो यहां भी मुझे एक एनर्जी देनी पड़ेगी लैटिस एनर्जी, बट वो वैल्यू किसमें जाएगी, पॉजिटिव में जाएगी। Hydration enthalpy, hydration enthalpy negative release energy है, तो लैटिस एनर्जी भी इन जनरल क्या है, रिलीज एनर्जी है। Electron gain enthalpy for noble gas, noble gas पे जब आप इलेक्ट्रॉन ऐड करते हो, जैसे हीलियम है, हीलियम पे आपने एक इलेक्ट्रॉन ऐड किया तो ये एच ई माइनस गया, बट यहां पे del H electron gain enthalpy जो आती है वो आती है प्लस फोर्टी एट, मतलब यहां एनर्जी हमें देनी पड़ रही है। इन जनरल हमें बताना है लैटिस एनर्जी क्या है, जब gaseous cation gaseous anion contact में आते हैं तो some amount of energy release होती है, लैटिस एनर्जी नेगेटिव में आएगी। हाइड्रेशन एनर्जी, गैसेस केटाइन और गैसेस एनाइन को एक्सेस अमाउंट ऑफ वाटर में डिसोल्व करते हैं तो some amount of energy release होती है, उसका नाम है हाइड्रेशन एनर्जी, ये भी नेगेटिव में आएगी। Electron gain enthalpy for noble gas, यहां पे हमें एनर्जी देनी पड़ रही है तो डेल एच ई जी किसमें आ रहा है, पॉजिटिव में। आयोनाइजेशन एंथैल्पी, जब हम इलेक्ट्रॉन किसी आइसोलेटेड गैसेस एटम के आउटरमोस्ट सेल से इलेक्ट्रॉन रिमूव करते हैं तो सम अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ती है, तो ये भी किस, ये भी किसमें आ रही है, पॉजिटिव में, और ये भी किसमें आ रही है, पॉजिटिव में। अप्रोप्रिएट ऑप्शन अगर हम देखें तो थर्ड एंड फोर्थ इसका अप्रोप्रिएट ऑप्शन है, मतलब B will be correct answer.
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये पीरियोडिक टेबल से रिगार्डिंग क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। Next, the correct IUPAC name of potassium permanganate. IP, ध्यान दें ये कॉमन नेम है और आपसे आईयूपीएसी नेम यहां से पूछा हुआ है। पोटेशियम परमैंगनेट ये वाला होता है के एम एन ओ फोर, मतलब के एम एन ओ फोर, ये प्लस वन में है और यह माइनस वन में है। ऑक्सीडेशन स्टेट इसका जो आएगा वो आएगा प्लस सेवन में। तो सबसे पहले केटाइन का नाम लिखा जाएगा, तो केटाइन का नाम लिखा हमने पोटेशियम। फिर ये हमारा जो है वो एनायनिक कॉम्प्लेक्स है। कैसा है? एनायनिक कॉम्प्लेक्स। और एनायनिक कॉम्प्लेक्स में सबसे पहले लिगेंड का नाम, ऑक्सीजन यहां लिगेंड का काम कर रहा है, तो टेट्रा ऑक्साइडो, और एनायनिक कॉम्प्लेक्स है तो मेटल के नाम के आगे एट सफिक्स लगेगा, तो मैग्नेट ये वाला हो जाएगा, और लास्ट में ऑक्सीडेशन स्टेट सेवन। ऐसा ऑप्शन अगर चेक करें तो ऐसा ऑप्शन हमें मिल रहा है डी ऑप्शन में, तो correct answer will be D. Clear? Next, which of the following statement is true with respect to sodium salt, salt of oxoanion of phosphorus NaH2PO2 and Na2HPO3? तो देखो इधर सबसे पहले इनकी स्ट्रक्चर हम देखते हैं। NaH2PO2 ये वाला हो गया, ये वाला हो गया NaH2PO2। दूसरा दिया है Na2HPO3, ये वाला हो गया PO minus Na plus O minus Na plus और ये H, ये वाला हो गया आपका Na2HPO3। क्लियर? अब अगर हम बात करें रिड्यूसिंग एंड ऑक्सीडाइजिंग, तो देखो पहली बात तो pH bond having oxy acid act as a reducing agent, किसका काम करते हैं? रिड्यूसिंग एजेंट का काम करते हैं। Number of pH bond is directly proportional to reducing nature.
तो इसमें भी पीएच बॉन्ड है, इसमें एक पीएच बॉन्ड है और इसमें दो पीएच बॉन्ड है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये दोनों ही रिड्यूसिंग एजेंट का काम करेंगे। ठीक है, तो NaH2, अब इनमें ज्यादा रिड्यूसिंग कौन है? NaH2PO2 मोर रिड्यूसिंग एजेंट है देन Na2HPO3। बी ऑप्शन को चेक करें, ऑक्सीडाइजिंग नहीं होगा, ऑक्सीडाइजिंग नहीं होगा, इसमें भी ऑक्सीडाइजिंग नहीं होगा, तो, तो ऑप्शन, ऑप्शन बेस्ड भी हो जाएगा, बोथ आर रिड्यूसिंग है और जिसमें ज्यादा पीएच के बॉन्ड है वो ज्यादा रिड्यूसिंग होगा। Next question, the fluorides of xenon X E F N, तो आपको दिया हुआ है X E F two, X E F four और X E F six. Which on complete hydrolysis give back xenon as one of the product is R. तो देखो X E F two की वाटर के साथ जब रिएक्शन करवाते हैं तो बनता है X E हाफ O two, या फिर O टू लिख दो, एक मोल ले लिया मैंने, ये लो एच टू ओ, और साइड में बन गया टू एच एफ। तो ये तो जीनोन दे रहा है, मतलब ये तो देगा। एक्स ई एफ फोर की रिएक्शन वाटर से करवाते हैं तो वेल नोन एग्जांपल है, रिएक्शन होती है डिसप्रोपोनेशन। कौन सी होती है? डिसप्रोपोनेशन रिएक्शन होती है। और जो प्रोडक्ट बनता है वो बनता है एक्स ई ओ टू, ठीक है, और एट एच एफ, मैं बैलेंस कर देता हूं रिएक्शन को, ये वाला, और साइड में बनता है आपके पास एक्स ई ओ थ्री, ये प्रोडक्ट बनता है, है ना? समझ में आ रही है बात? <coughs> तो यहां पे भी जीनोन आ रहा है तो इसके हाइड्रोलाइसिस से भी आएगा। एक्स ई एफ सिक्स का जब कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस करवाते हैं तो हमारे पास बनता है, वो बनता है सिक्स एच एफ और एक्स ई ओ थ्री, मतलब कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस से यहां जीनोन नहीं बना। तो जीनोन कहां आ रहा है? ये दोनों रिएक्शन आपके एनसीईआरटी में दी हुई है, एनसीईआरटी पी ब्लॉक में दोनों रिएक्शन गिवन है, हाइड्रोलाइसिस ऑफ जीनोन फ्लोराइड। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो आएगा एक्स ई एफ टू और एक्स ई फोर, मतलब फर्स्ट एंड सेकंड, ऐसा ऑप्शन अपने पास बी में है, तो B will be correct answer. Next, ये पीरियोडिक टेबल से क्वेश्चन है, if an element after oganesson atomic number जिसका 118 है, तो 118 है तो ये 7 पीरियड है, 7 में ये फिनिश हुआ है कहां पे? 118 पे, तो ये फिनिश हुआ है सेवन एस टू और सेवन पी सिक्स पे क्या हो गया? फिनिश हो गया।
अब आगे जो आएगा एट्थ पीरियड आएगा, और एट्थ पीरियड में पहला जो सब सेल है वो एट एस होगा। कौन सा होगा? एट एस होगा। इलेक्ट्रॉन ये वाला कॉन्फ़िगरेशन दिया हुआ है इसका। फिर बोल रहा है was discovered in which of the following orbital will be one one nineteenth electron will be accommodated. अगर नेक्स्ट एलिमेंट आता है 119 का, तो देखो 119 वाला यहां जाएगा, एट एस वन होगा, ये 119 वाला होगा, और 120 वाला होगा तो एट एस टू होगा, 121 वाला होगा तो फाइव जी वन होगा। तो हमें तो इसके बारे में पूछा है कि कौन से ऑर्बिटल में जाएगा, तो वो जाएगा एट एस में। This is a very simple question, ये सिंपल क्वेश्चन है। Next, the number of two centred two electron, two centred two electron, three centred two electron bond in A L B H four का होल थ्राइज आर रेस्पेक्टिवली। तो इसके लिए स्ट्रक्चर आना जरूरी है भैया। जो एल्यूमिनियम है वो वाला, ये H, ये H, ये बोरोन, ये H, ये H, ये एक बी एच फोर, दूसरा बी एच फोर, ये H, ये H, ये बोरोन और ये H, ये दूसरा, तीसरा, ये H, ये H, ये बोरोन, ये H और ये H। ये स्ट्रक्चर हो गई A L B H four का होल थ्राइज। इसमें पूछा टू सेंटर्ड, तो देखो ये वाला बॉन्ड जो है, मैं जिसको ये वाला टू सेंटर्ड हो गया, ये वाला टू सेंटर्ड हो गया, ये वाला टू सेंटर्ड हो गया, ये टू सेंटर्ड टू इलेक्ट्रॉन, इसमें दो इलेक्ट्रॉन आए हैं, ये टर्मिनल वाले टू सेंटर्ड टू इलेक्ट्रॉन हो गए, तो one two three four five six, तो टू सेंटर्ड टू इलेक्ट्रॉन तो है सिक्स, थ्री सेंटर्ड टू इलेक्ट्रॉन, तो ये वाला जो बॉन्ड है जिसको हम बनाना बॉन्ड बोलते हैं, इसमें तीन सेंटर और दो इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन, तो वन और ये इधर से टू, ये थ्री और एक ये वाला हो जाएगा फोर, ये फाइव और ये वाला सिक्स, तो ये भी कितने हो जाएंगे, सिक्स हो जाएंगे। तो इसका आंसर जो जाएगा वो जाएगा सिक्स सी सिक्स एंड सिक्स। ठीक है, नेक्स्ट, ये बहुत इजी क्वेश्चन है, ये भी पीरियोडिक टेबल से है। Identify the correct matching of the following oxide in column with their property in column N. Aluminium trioxide क्या होता है? Al2O3, और ये एम्फोटेरिक नेचर का होता है, एम्फोटेरिक ऑक्साइड होता है। कैल्शियम ऑक्साइड एस ब्लॉक का ऑक्साइड है, एस ब्लॉक के ऑक्साइड बेरिलियम ऑक्साइड को छोड़कर बाकी सभी बेसिक नेचर के होते हैं, तो ये बेसिक ऑक्साइड है। आर्सेनिक पेंटा ऑक्साइड As2O5, ये वाला हायर ऑक्सीजन स्टेट है, तो ये हो जाएगा एसिडिक ऑक्साइड। तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड में मतलब फर्स्ट में आएगा आर, सेकंड में आएगा क्यू, थर्ड में आएगा पी, आंसर जो जाएगा वो जाएगा सी। तो ये मैं फिर बता देता हूं, नेशनल स्टैंडर्ड एग्जामिनेशन 2023 के जो पेपर हुए हैं केमिस्ट्री का, जो मैथमेटिक्स का जो पेपर है, JEE लेवल का जो पेपर है, उस पेपर का हम यहाँ सॉल्यूशन कर रहे हैं और ये सॉल्यूशन आपको CLC के यूट्यूब चैनल पे आपको अवेलेबल होगा। तो इनऑर्गेनिक पार्ट का हम यहाँ सॉल्यूशन कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। In each of the following reaction role of water. ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें कोई बहुत बहुत बड़ी बात नहीं है। देखो यहां पे ये रिएक्शन हुई है तो H प्लस इसने H2 ने क्या किया है, एक्सेप्ट किया है, HCl से H प्लस एक्सेप्ट किया है, तो H प्लस एक्सेप्टर बन रहा है तो क्या बन गया, बेस। और यहां पे मैग्नीशियम और H2 के साथ ये कॉम्प्लेक्स बना है, तो ये यहां पे H2 किसका काम कर रहा है, लिगेंड का काम कर रहा है। लिगेंड का मतलब ये लोन पेयर दे रहा है, Mg प्लस टू को वाटर अपने लोन पेयर डोनेट कर रहा है, तो यहां भी लिगेंड को हम क्या बोल सकते हैं, बेस का काम कर रहा है। H2O और F2, तो यहां ऑक्सीजन का 2H2O और F2, ये ऑक्सीजन नंबर जीरो है, यहां माइनस टू है, रिएक्शन करवाई 4HF, ये माइनस में आ गया और O2 किसमें चला गया, जीरो में चला गया। दैट मींस फ्लोरीन वाटर की ऑक्सीजन को क्या कर रहा है, ऑक्सीडाइज कर रहा है। हमें पूछा है H2O का रोल क्या है, तो H2O ने, H2O ने फ्लोरीन को क्या कर दिया, रिडक्शन कर दिया, तो रिडक्टेंट। तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा सी। फर्स्ट रिएक्शन में H2O ने H प्लस एक्सेप्ट किया, बेस का काम कर रहा है। सेकंड रिएक्शन में H2 लिगेंड का काम कर रहा है, तो लिगेंड क्या होते हैं, बेस होते हैं। थर्ड रिएक्शन में F2 जो है फ्लोरीन है वो माइनस वन में आ रहा है, इलेक्ट्रॉन आया कहां से, वाटर के ऑक्सीजन ने इलेक्ट्रॉन डोनेट किया है, मतलब फ्लोरीन को रिड्यूस कर रहा है, तो रिडक्टेंट हो गया। तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा C. Next, the correct order of the following oxidising agent in basic aqueous medium. तो ये तो बहुत सिंपल सा है, more SRP more oxidising nature.
मोर एसआरपी होगी तो मोर ऑक्सीडाइजिंग नेचर होगी। तो एसआरपी यहां पे सबसे ज्यादा किसकी है? <clears throat> सबसे ज्यादा एसआरपी जो है वो आ रही है यहां पे more SRP more oxidising nature, और वो आ रही है सबसे ज्यादा किसकी? एमएन की। उसके बाद आ रही है क्रोमियम की, और उसके बाद एक minute, the correct order of following oxidising. जी इस क्वेश्चन में थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक हुआ है, यहां पे आप प्लस कर दें, यहां पे प्लस दिया हुआ है क्वेश्चन में, यहां पे प्लस दिया हुआ है। तो more SRP more oxidising nature, तो मैक्सिमम एसआरपी अगर हम बात करें तो एफई का है, FeO4 माइनस टू का मैक्सिमम एसआरपी है। फिर दो नंबर पे MnO4 माइनस टू का है, और सबसे मिनिमम जो है वो है CrO4 माइनस टू का। तो यही नेचर ऑक्सीडाइजिंग नेचर हो जाएगी। तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा बी, बी इसका करेक्ट आंसर होगा। Next, the correct order of ionic radii of RB plus BR plus SR plus two और एससी माइनस टू। ये बहुत इजी क्वेश्चन है। ये जो जो स्पीसीज दी हुई है ये है आइसोइलेक्ट्रॉनिक, और आइसोइलेक्ट्रॉनिक के लिए हम बोल सकते हैं size is directly proportional to negative charge, inversely proportional to positive charge. अगर आइसोइलेक्ट्रॉनिक है तो ये आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है, तो मैक्सिमम साइज होगा एस सी माइनस टू का, फिर होगा बी आर माइनस का, उसके बाद आपके पास आ जाएगा आरबी प्लस, आरबी प्लस, और लास्ट में जो सबसे स्मॉलेस्ट होगा वो होगा एस आर प्लस टू। ऐसा ऑप्शन चेक करें तो ऐसा ऑप्शन अपने पास आ रहा है बी ऑप्शन में, तो बी इज करेक्ट। इस क्वेश्चन को हम इजी कैटेगरी में रखेंगे। नेक्स्ट, ये मेटलर्जी से consider the following statement, calcination is carried out, ये तो थ्योरेटिकल बेस्ड है, मतलब इंफॉर्मेशन बेस्ड है। Calcination, roasting, calcination in absence of air, roasting in presence of air. तो calcination is carried out in absence of air below the melting point of the ore, definitely सही स्टेटमेंट है। Roasting and calcination are carried out in presence of flux, जरूरी नहीं है कि फ्लक्स हम मिक्स करें, तो ये स्टेटमेंट सही नहीं है। Calcination is carried out in limited supply of air, नहीं, कैल्सिनेशन में कोई एयर की सप्लाई नहीं होती, कैल्सिनेशन एयर की एब्सेंस में होता है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। Roasting is carried out in air, roasting जो होता है वो एयर की प्रेजेंस में होता है और मेल्टिंग पॉइंट से कम टेम्परेचर हम रखते हैं, चाहे वो रोस्टिंग हो चाहे कैल्सिनेशन हो। रोस्टिंग और कैल्सिनेशन का टेम्परेचर और के मेल्टिंग पॉइंट से कम होता है, कैल्सिनेशन एयर की एब्सेंस में होता है और रोस्टिंग एयर की प्रेजेंस में होता है। तो इसमें स्टेटमेंट जो सही है वो है फर्स्ट एंड फोर्थ। नेक्स्ट, ये coordination chemistry, the cobalt complex first and second give below, below are example of. तो यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे फोर अमोनिया लिगेंड है, इधर दो अमोनिया और दो सी एल टू है, इसमें इधर भी तीन अमोनिया है, इधर भी तीन अमोनिया है। तो कोऑर्डिनेशन, जो कोऑर्डिनेशन स्पेयर है उसमें लिगेंड की पोजीशन चेंज हुई है, कोऑर्डिनेशन स्पेयर में लिगेंड की पोजीशन चेंज हुई है, इसलिए इसको बोलेंगे coordination position isomerism. Out of NCERT है, एनसीईआरटी में ये आइसोमेरिज्म नहीं दी हुई है। Next, the magnetic moment in unit of Bohr magneton in copper. दो कॉम्प्लेक्स दिए हुए हैं, C U H two O four और प्लस टू, तो कॉपर प्लस टू और आपके पास जो लिगेंड दिया हुआ है वो वीक फील्ड लिगेंड दिया हुआ है, तो D three D nine configuration हो गया। नाइन इलेक्ट्रॉन अगर हम डी में फिल करेंगे, one two three four five six seven eight और ये नाइन, तो एक अनपेड इलेक्ट्रॉन आ रहा है। इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन जो आ रहा है वो आ रहा है वन। और ये सोचने की जरूरत ही नहीं है, ये भी डी नाइन है और ये भी डी नाइन है। डी नाइन में दोनों में ही एक एक अनपेड इलेक्ट्रॉन आएगा। ये यहां पे एस एफ एल दिया है, तो यहां जो इलेक्ट्रॉन की फिलिंग होगी वो एट इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग हो जाएगी, एक इलेक्ट्रॉन आगे जंप कर जाएगा, तो यहां भी एक ही अनपेड इलेक्ट्रॉन है। बोथ कॉम्प्लेक्स डी नाइन में हमेशा एक अनपेड इलेक्ट्रॉन रहेगा, डी नाइन में हमेशा एक अनपेड इलेक्ट्रॉन रहेगा, तो बोथ है वन अनपेड इलेक्ट्रॉन। और मैग्नेटिक मोमेंट, मैग्नेटिक मोमेंट निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, N N plus two Bohr magneton, जहां एन है number of unpaired electron, N की वैल्यू हो गई वन, दोनों ही केस में वन है, तो आंसर जो जाएगा one point seven three and one point seven three Bohr magneton. इस क्वेश्चन को भी हम इजी कैटेगरी में रखेंगे। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन, अ, सॉल्ट एनालिसिस से है। सॉल्ट एनालिसिस से दो क्वेश्चन आए हैं इस पेपर में, दोनों ही अच्छे क्वेश्चन है, मतलब बहुत ज्यादा हाई नहीं है तो बहुत ज्यादा लो भी नहीं है। क्वेश्चन को हम रीड करते हैं पहले क्या है। In qualitative inorganic analysis of a water soluble salt mixture, salt A B और सॉल्ट एक्स वाई। आपको दो सॉल्ट दिए हुए हैं, एक ए बी दिया हुआ है और एक एक्स वाई दिया हुआ है, बोथ आर वाटर सोल्यूबल है। Both the cation were identify as a sulphide. इसका केटाइन जो है वो ए है और इसका केटाइन जो है वो एक्स है, क्योंकि केटाइन पहले लिखा जाएगा। और इनको हम सल्फाइड आयन मतलब एस माइनस टू के साथ इसका कॉम्प्लेक्स, अ, कंपाउंड बनेगा, एस माइनस टू के साथ सल्फाइड का प्रेसिपिटेट बनेगा।
है ना। In the test for anion sodium carbonate extracted when treated with AgNO3 give yellowish precipitate. और जो एनाइन है ये बी एनाइन है, इसका Y माइनस बी एनाइन है, ये AgNO3 के साथ रिएक्ट करेगा तो वो बोल रहा है येलोविश प्रेसिपिटेट मिलना चाहिए, और वो येलोविश प्रेसिपिटेट NH4OH में सोल्यूबल नहीं होना चाहिए। डिफिकल्टी इन NH4OH, उसमें सोल्यूबल नहीं होना चाहिए। While the other anion can be confirmed with brown ring test, बाकी अदर को हम किससे कर सकते हैं? ब्राउन रिंग टेस्ट से। तो ब्राउन रिंग टेस्ट किसका टेस्ट है? नाइट्रेट आयन का। तो अदर वाला है नाइट्रेट आयन। और आपको केएसपी दी हुई है, यहां कॉम्प्लेक्स बनाया उसने एएस और यहां पे उसने बनाया है एसएक्स, इनका केएसपी वैल्यू दिया हुआ है। एएस का केएसपी वैल्यू ये वाला है, इसका केएसपी वैल्यू ये वाला है, और आपको ये तो ऑलरेडी पता होगा KSP value is directly proportional to solubility. और यहां पे इनकी केएसपी वैल्यू में लार्ज डिफरेंस है क्या? बहुत ज्यादा डिफरेंस है। ये ten to power minus forty four है, ये ten to power minus twenty four है, तो लार्ज डिफरेंस, इसका मतलब सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन हमें डिफरेंट यहां पे चाहिए, क्योंकि दोनों का केएसपी वैल्यू में बहुत ज्यादा डिफरेंस है। H2S can be used under appropriate condition, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है। pH to separate and identify the cation. जी हाँ, pH H2S S minus two की कंसंट्रेशन, अगर केएसपी वैल्यू लो है, केएसपी वैल्यू लो है तो उसका प्रेसिपिटेशन बनाने के लिए हमें सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन ज्यादा चाहिए। बात समझ में आ गई? केएसपी कम चाहिए, सॉरी, अगर केएसपी वैल्यू कम है मतलब उसका प्रेसिपिटेट बनने की टेंडेंसी कम हो गया, तो वहां सल्फाइड आयन सोल्युबिलिटी होने, सॉरी मैं वापस से बोलता हूं, एक बार वापस से सुने। केएसपी वैल्यू, यहां देखो second statement, cation A will be precipitated under acidic condition as the concentration of sulfide ion required is low. क्योंकि देखो ए का जो केएसपी वैल्यू है वो बहुत ज्यादा कम है, और बहुत ज्यादा कम है तो इसका मतलब एसिडिक मीडियम में H2S अगर हम लेंगे तो एसिडिक मीडियम में S माइनस टू की कंसंट्रेशन क्या होने वाली है, कम होने वाली है। एसिडिक मीडियम अगर डालूंगा तो रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगी, तो S माइनस टू की कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो लो केएसपी वैल्यू है तो उसके लिए हमें सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन कम चाहिए प्रेसिपिटेशन के लिए, और उसके लिए हमें जो सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन को हम लो करेंगे उसके लिए हमें कौन सा मीडियम लेना पड़ेगा, एसिडिक मीडियम। तो ये स्टेटमेंट भी सही है, ये भी स्टेटमेंट सही है। The anion are NO3 minus and Cl minus, मतलब ही नहीं है। अगर देखो Cl माइनस है तो AgCl और AgNO3, AgCl की पीपीटी बनेगी वो व्हाइट पीपीटी होगी, यहां बोल रहा है येलो भी प्रेसिपिटेट आना चाहिए। और दूसरा एजीसीएल की पीपीटी तो NH4OH में सोल्यूबल होती है, ये बोल रहा है सोल्यूबल नहीं होना चाहिए, तो ये स्टेटमेंट तो गलत है। फिर cation X will be precipitated as a sulphide under alkaline condition as the concentration of sulphide ions required is very high. इसका केएसपी वैल्यू देखूं तो उसके कंपैरिजन में इसका केएसपी वैल्यू ज्यादा है, और केएसपी वैल्यू ज्यादा है तो इसका प्रेसिपिटेशन बनाने के लिए केएसपी वैल्यू ज्यादा होने का मतलब ये ज्यादा सोल्यूबल हो रहा है, तो इसका अगर सल्फाइड आयन के साथ प्रेसिपिटेशन बनाना है तो सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन ज्यादा चाहिए, और सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन ज्यादा चाहिए तो मुझे कौन सा मीडियम डालूं, बेसिक मीडियम डालूं जो एस माइनस टू प्रोड्यूस ज्यादा करे, इसकी कंसंट्रेशन बढ़ाए। बेसिक मीडियम में सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन बढ़ती है, एसिडिक मीडियम में सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन कम होती है। तो अगर केएसपी वैल्यू बहुत कम है तो एसिडिक मीडियम में सल्फाइड आयन की प्रेसिपिटेशन बन जाएगा, केएसपी वैल्यू बहुत ज्यादा है तो बेसिक मीडियम में सल्फाइड आयन का प्रेसिपिटेशन बन जाएगा। तो ये भी स्टेटमेंट सही है। इसका आंसर जो है इनकरेक्ट पूछा है, सी इज इनकरेक्ट। बहुत ही शानदार क्वेश्चन, अच्छा फ्रेम किया हुआ क्वेश्चन है। Next, the correct statement about the solubility of group second hydroxide. तो अगर सेकंड की बात करें, टॉप टू बॉटम जाते हैं तो solubility of hydroxide in second A and first A, चाहे सेकंड ए ले लो या फर्स्ट ए ले लो, क्या होती है, इंक्रीज होती है। इंक्रीज हो रही है इसका मतलब लेटिस एनर्जी डिक्रीज हो रही है, क्योंकि solubility is directly proportional to hydration energy, inversely proportional to lattice energy. Lattice energy top to bottom कम होती जाएगी, सोल्यूबिलिटी बढ़ती जाएगी। तो हमें सेकंड ए का पूछा है, तो the solubility increase because lattice energy decrease. B इस क्वेश्चन को इजी कैटेगरी में रखने वाले हैं। Next,
Dear students, next physical chemistry का क्वेश्चन है, the solution of copper sulphate dot five H two O methanol has copper plus two ion one gram one milligram per thousand gram of the methanol. The molarity of the copper plus two ion in the solution. Molarity calculate करनी है, तो मोलरिटी इज इक्वल टू होता है, molarity M is equal to होता है अपने पास mole of solute upon volume of solution. Volume of solution किसमें होना चाहिए? वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन अपने पास लीटर में होना चाहिए। तो M is equal to W A, A represent करने का मतलब है सॉल्यूट से, W A upon M A into V किसमें होना चाहिए? लीटर में होना चाहिए।
अब m हमें कैलकुलेट करना है, तो m इज इक्वल टू अपने पास हो गया, कितना हो गया मास, 1 मिलीग्राम। 1 मिलीग्राम मतलब 1 into ten to power minus three. किसकी कंसंट्रेशन कैलकुलेट करनी है, कॉपर प्लस टू की कंसंट्रेशन कैलकुलेट करनी है। तो क्या हो गया, कॉपर प्लस टू का, कॉपर का एटॉमिक मास होता है 63.5। कितना ml हमें ग्राम दे रखा है, तो D इज इक्वल टू क्या होता है, M बाई वी। तो वॉल्यूम कैलकुलेट करना, volume is equal to M of D। हमें सॉल्यूशन का वॉल्यूम लेना है, तो मास भी किसका होना चाहिए, सॉल्यूशन का। डेंसिटी भी किसकी होनी चाहिए, सॉल्यूशन की। तो V इज इक्वल टू कितना आ गया, मास हो गया अपने पास 1000 ग्राम अपन ने ले रखा है, और डेंसिटी कितनी हो गई अपने पास, 0.7927 92 ग्राम पर एमएल अपने पास, ग्राम पर एमएल अपने पास डेंसिटी दे रखी है। तो ग्राम से ग्राम कैंसिल, वॉल्यूम किसमें आ गया, एमएल में आ गया। तो एमएल में वॉल्यूम कितना हो गया, 1000 डिवाइडेड बाई 0.792। ये वॉल्यूम एमएल में था तो मैं वापस इसको 1000 से क्या कर सकता हूं, मल्टीप्लाई कर सकता हूं। इसे अगर मैं सोल्व करता हूं तो ये m इज इक्वल टू अपने पास कितना आ गया, m इज इक्वल टू हमें दे रखा है 1.25 into ten to power minus five M आ गया। और हमें किसकी वैल्यू बतानी है, y की वैल्यू बतानी है। तो कौन सा हो जाएगा अपने पास, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट।
ये वाला D block, following is the reaction of flow chart for manganese, manganese oxido complex under different alkaline pH condition. तो MnO4 बेसिक मीडियम में पहले किसमें जाता है, MnO4 माइनस टू में। फिर और बेसिक मीडियम की बात करूं तो किसमें जाता है, MnO2 में। ठीक है, ये वाला वीक एल्कलाइन मीडियम में इसमें जाएगा और इसमें जाएगा कौन से मीडियम में, स्ट्रॉन्ग एल्कलाइन मीडियम में इसमें जाएगा। तो हमें पूछा है एस एंड टी रेस्पेक्टिवली, तो एस तो MnO4 माइनस टू हो गया, इसमें भी है, इसमें भी है, ये वाला आ जाएगा answer, D is correct answer. ठीक है, इजी है। नेक्स्ट,
हाँ ये आ गया 39, the correct order of relative strength nucleophilicity का, ठीक है। न्यूट्रल क्या होता है, न्यूक्लियोफाइल को क्या करता है, कम, और चार्ज वाले में रेजोनेंस न्यूक्लियोफिलिसिटी को बढ़ाएगा। हाँ, तो आंसर ये से सीधा ऐसे देखो, NH minus, OH minus, resonance nucleophilic कम, न्यूट्रल सबसे कम, तो इसमें ज्यादा वही नहीं करना था, न्यूट्रल की न्यूक्लियोफिलिसिटी कम होती है चार्ज से, ठीक है। Next, hmm, one bromo one phenyl ethane, one bromo one phenyl ethane, ये हो गया सी एच बी आर और ये हो गया one bromo one phenyl ethane, इसकी C H three O H carbocation बनेगा, हम्म, यहाँ प्लस चार्ज और यहाँ कार्बोकैटायन, तो ये बन जाएगा ओ सी एच थ्री और यहाँ क्या हो जाएगा सी एच थ्री, कार्बोकैटायन बना, क्या हो जाएगा रेसमिक मिक्सचर, तो कायरल हो गया ना, तो कायरल हो जाएगा तो क्या बनेगा racemic mixture of one methoxy one phenyl ethane.
Among the following correct statement about the compressibility factor Z of the real gas. Dear students, हम compressibility factor Z का कर्व हम लोग किसके साथ बनाते हैं? P के साथ कर्व बनाते हैं। Z का कर्व P के साथ। आइडियल गैस के लिए Z इक्वल टू कितना होता है? आइडियल गैस के लिए Z इक्वल टू वन होता है। हाइड्रोजन और हीलियम के लिए ये Z is equal to greater than one होता है, और रियल गैस के लिए Z is equal to, ये Z is equal to क्या हो गया? ग्रेटर देन वन, और ये Z is equal to हो गया लेस देन वन। डियर स्टूडेंट्स, अगर हम बात करते हैं तो यहाँ रिपल्सिव फोर्स डोमिनेंट होते हैं और यहाँ पे कौन से फोर्स डोमिनेंट होते हैं? अट्रैक्टिव फोर्स डोमिनेंट होते हैं। First Z is less than one, Z is less than one हो गया तो इसका मतलब कौन से फोर्स डोमिनेंट हुए? अट्रैक्टिव फोर्स डोमिनेंट हो गए। तो एक तो कौन सा स्टेटमेंट सही हो सकता है? सेकंड स्टेटमेंट। अगर हम लोग बात करते हैं Z is greater than one तो कौन से फोर्स डोमिनेंट होते हैं? रिपल्सिव फोर्स डोमिनेंट होते हैं। कौन सा स्टेटमेंट सेकंड सही है? थर्ड स्टेटमेंट। तो सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट सही है। ऐसा कौन सा ऑप्शन है? फोर्थ ऑप्शन अपने पास हो जाएगा। तो ये वाला ऑप्शन अपने पास क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Next,
The number of different dipeptide produce, हाँ, the number of different dipeptide glycine और एल वेलेनिन, ठीक है, वी ए एल। सीधे देखो इसकी ट्रिक सुनो, जी ले ग्लाइसिन ऑप्टिकली इनएक्टिव, तो जी ग्लाई ग्लाई ले लो, हम्म, ये ऑप्टिकली इनएक्टिव, ग्लाई वेल ले लो, ये ऑप्टिकली एक्टिव, वेल वेल optically active, val gly optically active. तो चार तो बन गए डाइपेप्टाइड, जिसमें फोर क्या, थ्री क्या हो गया ऑप्टिकली एक्टिव। तो फोर डाइपेप्टाइड, डाइपेप्टाइड मतलब जानते हो ना, इसको दोनों को जब अटैच करेंगे सी ओ एन एच बॉन्ड मिल जाए, तो इसका एन एच टू, इसका सी ओ एच, सी ओ एन एच बन जाएगा डाइपेप्टाइड। तो चार बनेंगे डाइपेप्टाइड जो सी ओ एन एच आएगा, जिसमें थ्री क्या हो जाएंगे ऑप्टिकली एक्टिव।
डियर स्टूडेंट्स, थर्मोडायनेमिक्स से रिलेटेड अच्छा क्वेश्चंस दे रखा है कि the figure represent the process A B, B C and C A. ये ए बी प्रोसेस हो गया, ये बी सी प्रोसेस हो गया और ये सी ए प्रोसेस हो गया। Certain mass of the ideal gas among the path A B, the gas is isothermally compressed with the release of 800 joule heat to the surrounding. ये जो ए बी प्रोसेस है, कैसा प्रोसेस है? आइसोथर्मल प्रोसेस है। और हीट कितनी रिलीज कर रहा है? Q is equal to the release heat, Q is equal to minus eight hundred हो गया। Q is equal to कितना हो गया? माइनस एट हंड्रेड हो गया। B से C प्रोसेस क्या हो गया? एडियाबेटिक प्रोसेस हो गया। एडियाबेटिक प्रोसेस हो गया तो Q इक्वल टू जीरो हो गया, और Q इक्वल टू जीरो हो गया तो the path BC work done in the 500 joule, work कितना डन हो गया? 500 जूल हो गया, ठीक है। एंड अपने पास the return to the state A along to the C A absorb heat, ये सी ए यहाँ Q इज इक्वल टू कितना हो गया? 100 हो गया। तो पूरा साइक्लिक प्रोसेस है, तो साइक्लिक प्रोसेस के लिए अपने पास delta E is equal to कितना हो जाएगा? D is equal to zero, और D is equal to क्या होता है अपने पास? Q प्लस W होता है। तो Q बराबर क्या हो जाएगा? माइनस ऑफ W हो जाएगा। तो मैं ये कह सकते हैं हम Q A B plus Q B C plus Q C A बराबर किसके हो जाएगा? ये minus W A B plus W B C plus W C A के अकॉर्डिंग हो जाएगा। अगर इसको कहते हैं तो डब्ल्यू ए बी कितना हो गया अपने पास? माइनस एट हंड्रेड हो गया। डब्ल्यू बी सी कितना हो, क्यू बी सी कितना हो गया? जीरो हो गया। ये अपने पास क्यू सी ए कितना हो गया अपने पास? हंड्रेड हो गया। ये माइनस साइन अपने ने ले लिया तो डब्ल्यू ए कितना हो गया? एट हंड्रेड हो गया। डब्ल्यू यहां वाला कितना हो गया अपने पास? फाइव हंड्रेड हो गया। तो डब्ल्यू कौन सा आ जाएगा? सी ए आ जाएगा। इसे अपन सोल्व करते हैं तो W C A equal to कितना हो गया? सिक्स हंड्रेड अपने पास हो गया। तो ऑप्शन अपने पास कौन सा हो जाएगा? माइनस ऑफ सिक्स हंड्रेड अपने पास ऑप्शन हो जाएगा। Okay dear students, next Two flask first and second equal volume evacuated connected a tube negligible volume. दो इक्वल फ्लास्क है अपने पास और किसके थ्रू कनेक्टेड है? नेग्लिजिबल वॉल्यूम के थ्रू अपने पास, नेग्लिजिबल वॉल्यूम के थ्रू अपने पास क्या है? कनेक्टेड है। वॉल्यूम V क्या हो गया? इसका भी वॉल्यूम है, इसका भी वॉल्यूम अपने पास V और इसका भी वॉल्यूम E। स्टॉप कॉक लगा हुआ है, ठीक है। कांस्टेंट टेम्परेचर, एक का 250 केल्विन है और एक का टेम्परेचर अपने पास 750 केल्विन है, एक का टेम्परेचर 750 केल्विन है। टोटल कितनी गैस इंसर्ट की है? 20 mole of ideal gas introduce in the system, 20 mole इसमें इंट्रोड्यूस की, तो अपन के पास मोल का रेशियो क्या हो जाएगा? Dear students, PV is equal to nRT लगाते हैं, PV is equal to nRT, तो प्रेशर दोनों में क्या रहेगा? स्टॉप कॉर्क ओपन करने के बाद सेम रहेगा, वॉल्यूम दोनों का क्या है? सेम, तो N is directly proportional to T हो जाएगा। टोटल 20 मोल है, एक में अपन X मोल मान लेते हैं जिसका टेम्परेचर कितना है? 750 है, तो दूसरे में कितना हो जाएगा? 20 माइनस एक्स हो जाएगा, जिसका टेम्परेचर कितना हो गया? 250 हो गया। तो क्या रेशियो आ रहा है अपने पास? जो मोल का रेशियो आ रहा है वो मोल का रेशियो अपने पास आ रहा है थ्री रेशियो वन अपने पास आ रहा है, थ्री रेशियो वन आ रहा है। तो कौन सा स्टेटमेंट सही हो गया? थर्ड वाला अपने पास ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सिंपल जो गैसेज स्टेट में अपन क्वेश्चन सोल्व करते हैं उससे रिलेटेड अपने पास क्वेश्चन है। When the certain amount of univalent salt AB molar mass 54 was dissolved in the 0.1 decimeter of water, 0.1 decimeter of water, the relative lowering in the vapor pressure is 3.55. The molarity of resulting solution assume the complete dissociation of salt under the given condition. Density of water is 1 gram per hour. Relative lowering in vapor pressure से क्वेश्चंस है, जो भी अपने पास देखिएगा P naught minus P S upon P S, कुछ यहाँ पे P naught भी ले लेते हैं, I into N A upon N B। ठीक है students, P naught minus P S upon P S is equal to कितना हो गया? I into W A upon M E into W B upon M B। दोनों साइड थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दूं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस तरीके से भी सोल्व कर सकते हैं। ये सॉल्यूशन की क्या हो गई? स्मॉल एम हो गई क्या बताऊं? ये सॉल्यूशन के अपने पास mass of solute, mass of solvent into thousand, ये सॉल्यूशन के लिए क्या हो गया अपने पास? स्मॉल एम हो गया। इस एम बी को बाहर रख दी, तो P naught minus P S upon P S is equal to क्या हो गया? I into small M into M B divided by thousand. अब डियर स्टूडेंट सारी इंफॉर्मेशन अपने पास गिवन है। पी नोट परसेंटेज के टर्म में दे रखा है तो पी नोट को हंड्रेड मान लो, ये हंड्रेड माइनस 100 माइनस three point three five five, three point five five, ये हो गया अपने पास 96.45 upon 96.45 is equal to I की वैल्यू 2 हो गई। अपने पास स्मॉल एम कैलकुलेट करना है, एम बिन एक्वस सॉल्यूशन 18 हो गया, ये अपने पास 1000 हो गया। यहाँ एम को अपन सोल्व कर रहे हैं तो अपने पास कितना आ रहा है, नियर अबाउट 1 स्मॉल एम आ रहा है। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, बी ऑप्शन अपने पास करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। सॉल्यूशन का कोलिगेटिव प्रॉपर्टी से रिलेटेड क्वेश्चन है राउल्ट लॉ से। Okay Dear students, rate constant value for the decay of the radioactive isotope X and Y use the medicine are 0.05 over inverse and 0.025 over inverse respectively. अपने पास रेट कांस्टेंट की वैल्यू गिवन है तो अपने पास किसकी वैल्यू गिवन है, हाफ लाइफ की वैल्यू गिवन है। T half is equal to अपने पास हो गया 0.693 अपॉन के। अगर इन दोनों के x और y के हाफ लाइफ का रेशियो देखें तो x की हाफ लाइफ अगर t है तो y की हाफ लाइफ कितनी हो जाएगी, 2t हो जाएगी। हाफ लाइफ का अगर रेशियो कैलकुलेट करते तो वन रेशियो टू में इनका हाफ लाइफ है। इनिशियली अगर हम x की बात करें तो हमने पास क्या दिया है, in a hospital it is zero to zero type activity of the sample X was found to be twice of the Y. X की एक्टिविटी है वो 2 है, मतलब X कितना हो गया, 2a हो गया, और Y कितना हो गया, Y अपने पास A हो गया, इसकी एक्टिविटी A हो गई। Activity, the activity of the two radioactive isotope approximately equal. ये अपने पास हाफ लाइफ इसकी T है तो ये T टाइम के बाद कितना हो जाएगा, A हो जाएगा, और ये T टाइम के बाद फिर क्या हो जाएगा, A बाई टू हो जाएगा, ठीक है। और ये एक हाफ लाइफ, इसकी हाफ लाइफ कितनी है, 2t, तो इसकी हाफ लाइफ एक हाफ लाइफ के बाद ये कितना हो जाएगा, A बाई टू। तो मतलब क्या हुआ कि फर्स्ट तो दोनों की कंसंट्रेशन इक्वल होने में फर्स्ट की तो कितनी हाफ लाइफ कवर होगी, टू हाफ लाइफ कवर होगी, और सेकंड वाले की कितनी हाफ लाइफ कवर होगी, वन हाफ लाइफ कवर होगी। तो देखते हैं twice of the half life of Y, Y की तो वन हाफ लाइफ कवर होगी, तो रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। Twice of the half life of the twice of the half life of X, कौन सा स्टेटमेंट सही स्टेटमेंट अपने पास दिख रहा है। Equal to the half life of X, नहीं, हाफ लाइफ एक्स की हाफ लाइफ का टू टाइम लग रहा है। Equal to the half of the half life, नहीं, वाई की हाफ लाइफ का तो कितना टाइम लग रहा है, वन टाइम लग रहा है। कौन सा स्टेटमेंट सही हो गया, बी वाला स्टेटमेंट अपने पास सही हो गया। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट चेक करते हैं।
Okay, Latimer diagram are the compact representation of the electrochemical equilibrium in the substance multiple. Dear students, इसकी बात करते हैं तो ये अपने पास डेल्टा जी वन हो गया, ये अपने पास डेल्टा जी टू हो गया और ये अपने पास डेल्टा जी थ्री हो गया, अपने पास डेल्टा जी हो गया। तो dear student, delta G equal to होता है minus delta G is equal to होता है minus N F of E naught. Okay dear students, हमारे पास डेल्टा जी एडिटिव क्वांटिटी है, तो मैं बोल सकता हूं कि delta G is equal to delta G one plus delta G two. Okay, delta G one कितना हो गया, माइनस कितने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहे हैं total, minus three F of one point five one seven volt. ठीक है, same as delta G is equal to हो गया minus three F one point five one seven. इसी तरह से डेल्टा जी वन कितना हो गया, माइनस कितने इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हुआ है, two, minus two F of E naught जो कि हमें कैलकुलेट करना है। और ये हो गया अपने पास एक इलेक्ट्रॉन का minus one F of one point one point eight three हो गया। ओके डियर स्टूडेंट्स, यहां से एफ से एफ क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, तो ये क्या हो गया, three into one point five one seven equal to two E naught plus one point eight three. यहां से ई नोट को अपन सोल्व करते हैं तो ये ई नोट की वैल्यू आती है वन पॉइंट थ्री सिक्स वोल्ट। कौन सा ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो गया अपने पास, ये वाला ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो गया one point three six. Okay, electrolysis of aqueous copper sulfate 0.1 ohm carried out in two cell, first in the electrode of copper and second with the platinum electrode. Copper electrode है, फर्स्ट में अपन देखते हैं अपने पास कॉपर इलेक्ट्रोड है तो इलेक्ट्रोलाइटिक प्यूरिफिकेशन हो गया। यहां से सॉल्यूशन से अपने पास कॉपर प्लस टू है, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में सॉल्यूशन से कॉपर प्लस टू आयन है वो इस पे डिपॉजिट होंगे, तो concentration of solution no change होगी। पहले वाले में नो चेंज होगा जब अपने पास कॉपर का होगा। दूसरे वाले में प्लेटिनम इनर्ट इलेक्ट्रोड हो गया तो यहाँ पे प्लेटिनम इलेक्ट्रोड लगाएंगे तो इनर्ट इलेक्ट्रोड हो गया, तो यहां से copper plus two, copper sulphate हो गया तो एक तो हो गया सी यू प्लस टू एक हो गया SO4 माइनस टू, और सेकंड अपने पास कौन सा हो जाएगा, H2 हो जाएगा। यहाँ पे कैथोड पे अपने पास डिपॉजिट होगा Cu प्लस टू, टू इलेक्ट्रॉन लेगा और कॉपर बना लेगा। एनोड पर कौन डिपॉजिट होगा, एनोड पर H2 ऑक्सीडाइज होगा, O2 प्लस H प्लस प्रोड्यूस करेगा। H प्लस प्रोड्यूस करेगा तो सॉल्यूशन कैसा हो जाएगा, एसिडिक हो जाएगा। तो एसिडिक हो जाएगा तो अपने पास carried out first and second in the, the electrode of copper plus two, तो अपने पास क्या हो जाएगा, अपने पास रिमेन सेम एंड डिक्रीजेज। तो रिमेन सेम फर्स्ट में तो क्या हो जाएगा, remain same in first and solution में जो H प्लस बनेंगे तो पीएच क्या हो जाएगी, डिक्रीजेज इन सेकंड। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, 48 ऑप्शन अपने पास करेक्ट हो जाएगा। ओके,
अब मोर देन वन वाली बात है। हम्म, पहला आ गया 2,4,6 trinitrophenol is more acidic than phenol. तो एसिडिक की स्ट्रेंथ जानते हो क्या होता है? एसिडिक की स्ट्रेंथ पी के ए के तो इनवर्सली होता है और के ए के क्या होता है, डायरेक्टली। तो पहली लाइन क्या है, P K A of 246 is less than phenol, तो सही बात है, ये पी के ए कम होता है। दूसरा phenol is stabilise by intramolecular, कोई, कोई कुछ नहीं है, गलत है। द कॉन्जुगेटेड बेस 246, जो पिक्रिक एसिड जो बनाओगे ना 246 tri O minus, the conjugate 2,4 trinitro delocalize the negative charge on the oxygen atom to a very large extent, सही बात है ये। और phenol delocalize negative charge extent of the conjugate, ये गलत है। हम्म, कौन सा हो जाएगा, एसी। ठीक है, नेक्स्ट। ठीक है, देखो भाई सीधा द करेक्ट 1,3 ब्यूटाडाइन है, 1,3 ब्यूटाडाइन बी आर टू के साथ रिएक्शन 1,4 डाइब्रोमोब्यूटीन। हम्म, molar addition Br2 yield 1,4 dibromobutane as the major product when the reaction is performed for longer time. हाँ, दो बनेंगे इसमें, एक तो ये और एक 1 2 कर देते हैं। हम्म, अब सुनो, केसीपी और टीसीपी क्या है ये? काइनेटिक कंट्रोल प्रोडक्ट और थर्मोडायनेमिकली प्रोडक्ट 1 4 1 4 वाला थर्मोडायनेमिकली टीसीपी केसीपी बोलो, ठीक है, 1 4। अब more addition B R two one four diameter as the major product the reaction is perform for longer time, ठीक है, बिल्कुल सही बात है, ये इसमें कन्वर्ट हो जाता है, ये ए पहला सही है।
Molar addition of Br2 only one two dibromine for long, नहीं गलत बात है। हम्म, अब C one C two, one two three four, C one C two C three से bond are slightly longer than C double bond C. रुक जाओ, जब सी वन सी टू ये है ना, जब रेजोनेंस में जाएगा तो जो फिक्स एल्कीन है उससे अधिक हो जाएगा, क्योंकि ये रेजोनेंस में जाएगा तो सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट होगा, तो ये सही हो गया। C two C three single bond slightly shorter than C C, ये जब रेजोनेंस में जाएगा टू थ्री वाला तो ये डबल बॉन्ड में कन्वर्ट होगा, तो इसकी बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। बोलो, देख लो ध्यान से, ए सी डी, ठीक है, सही बात। नेक्स्ट चलें, which of the following represent will exhibit cis trans isomer. Simple बात, देखो C double bond C different group लगा हो, एच एच सिस ट्रांस हो गया, ये तीन से लेके सात तक डबल बॉन्ड के अराउंड जी आई शो नहीं करेगा। यहां देखो ये हो जाएगा एच एच, डिफरेंट हो गया ना, और यहां भी देखो एच एच सिस और ट्रांस, तो ए बी डी, ठीक है। Next,
An elementary dimerization reactions of 2R equal to 2R. The value of the steric factor to be found 2.5, this the indicate. Experimentally जो स्टेरिक फैक्टर, स्टेरिक फैक्टर हम लगाते हैं जब आर्हेनियस कोलिजन थ्योरी पढ़ते हैं तो हम बताते हैं K is equal to P Z E की power minus E A upon R T. यहां पे जो P होता है वो अपने पास क्या होता है, स्टेरिक फैक्टर होता है। यहां पे बोला है कि steric factor was found to be 2.5, original से 2.5 है। The experimentally obtained rate is 2 point faster than the theoretical rate. Theoretical rate से 2.5 टाइम फास्टर होगी, ये बिल्कुल सही है अपने पास। Ratio of the number of collision calculate the collision theory and the actual collision. नहीं, कोलिजन का रेशियो नहीं है, ये क्या है, प्रोबेबिलिटी फैक्टर का रेशियो है, तो ये वाली बात अपने पास सही नहीं हो रही है, ठीक है। थर्ड अपन देखते हैं, the activation energy of the reaction is same for the both experimental and calculated. केवल किसका डिफरेंस है, पी का डिफरेंस है। एक्टिवेशन एनर्जी क्या रहेगी, सेम रहेगी, तो ये ऑप्शन भी अपने पास क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। The molecules of reactant are any to be the some complex structure, बिल्कुल ये कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर भी रख सकता है, मे बी बोला है, मे बी, तो अपने पास ये मे बी आर मे बी लिखा हुआ है, मे बी, तो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर रख सकता है, तो कॉम्प्लेक्स रिएक्शन भी पॉसिबल है। कौन सा स्टेटमेंट हो गया, डी स्टेटमेंट अपने पास हो गया। तो अपने पास कौन कौन से स्टेटमेंट सही हो गए, ए, सी और डी स्टेटमेंट अपने पास सही हो जाएंगे 52 के। ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखते हैं।
The correct statement of the among the following are the charge on the diffuse layer AgI colloid solution may be addition of few drop of the dilute aqueous solution of Ki to an aqueous solution of AgNO3. AgNO3 अपने पास एक्सिस में है, इसमें few drop of the dilute aqueous Ki, ये Ki एक्सिस, तो AgNO3 एक्सिस में है तो क्या बनेगा, AgI बनेगा और इस पे क्या बन जाएगा, KNO3। इस पे एक्सिस है तो कौन सी लेयर बनेगी अपने पास, कौन सा आयन जोड़ होगा, Ag प्लस आयन अपने पास एड्सॉर्ब हो जाएगा, तो पॉजिटिव अपने पास सोल बन जाएगा। ठीक है, व्हेन द पॉजिटिव अपने पास, तो ये पॉजिटिव बनेगा तो डिफ्यूज लेयर क्या हो जाएगी, नेगेटिव लेयर अपने पास डिफ्यूज लेयर हो जाएगी, नेगेटिव लेयर अपने पास डिफ्यूज हो जाएगी। The charge on the diffuse layer of the AgI, addition of the few drop of the dilute aqueous solution of AgNO3, Ki तो एक्सिस में है और इसमें फ्यू ड्रॉप AgNO3 की डाली तो कैसा कोलोइडल सॉल्यूशन बनेगा, AgI बनेगा प्लस अपने पास क्या बन जाएगा, KNO3। इस पे कौन सा आयन एड्सॉर्ब हो जाएगा, एक्सिस में तो K प्लस आयन एड्सॉर्ब हो जाएगा, K प्लस आयन एड्सॉर्ब हो जाएगा तो कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव अपने पास लेयर बन जाएगी। ठीक बात है, इसमें नेगेटिव लेयर बन जाएगी, एक्सिस में होगा तो ठीक है। Next, when the ionic strength of the colloidal solution increases, colloidal solution है इसकी आयोनिक स्ट्रेंथ इंक्रीज होगी, आयोनिक स्ट्रेंथ इंक्रीज हो गई तो then thickness of the double layer increase, double layer की थिकनेस भी इंक्रीज हो जाएगी and get the colloidal get precipitate, colloidal precipitate भी हो जाएगा। तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट हो गया, ए बी और सी। ये थर्ड फोर्थ ऑप्शन है, ये क्या हो जाएगा, इसका opposite, decrease increase and layer the decreases, तो ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा। Okay dear students, next, in the reverse osmosis flow of the solvent across the semi permeable membrane. Reverse osmosis की बात कर रहा है, रिवर्स ऑस्मोसिस का मतलब हो गया ये अपने पास कोई कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन हो गया, ये अपने पास कैसा सॉल्यूशन हो गया, कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन हो गया, कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन। और ये अपने पास क्या हो गया, प्योर सॉल्वेंट हो गया, प्योर सॉल्वेंट या जिसकी कंसंट्रेशन कम हो। इस पे अपन लोग हाइड्रोलिक प्रेशर अप्लाई करेंगे और ये हाइड्रोलिक प्रेशर अप्लाई करेंगे तो हाइड्रोलिक प्रेशर P एक्सटर्नल जो हाइड्रोलिक प्रेशर है वो किससे होना चाहिए, ऑस्मोटिक प्रेशर से ज्यादा होना चाहिए। When the hydrostatic pressure is greater than the osmotic pressure तभी हो पाएगा। तो ए स्टेटमेंट क्या हो गया, सही हो गया। When the hydrostatic force is lower than the osmotic pressure तो रिवर्स ऑस्मोसिस नहीं होगा।
From higher concentration to lower concentration solution, ठीक है, सॉल्वेंट किधर फ्लो होते हैं? Higher concentration to lower concentration, net flow इसी डायरेक्शन में हो रहा है, flow lower concentration to higher concentration solution, गलत स्टेटमेंट हो गया। तो कौन सा हो गया? ए और सी ऑप्शन अपने पास करेक्ट ऑप्शन हो गए। ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखते हैं।
ये वाला पी ब्लॉक से क्वेश्चन है, है ना। Choose the correct statement regarding zeolite. Zeolite में क्या है? Silicon atom are replaced by aluminium atom in the zeolite. Definitely aluminium silicate को हम जिओलाइट बोलते हैं, तो सिलिकेट की स्ट्रक्चर से सिलिकॉन एटम को निकाल के वहाँ एल्यूमिनियम को रिप्लेस कर दें तो जिओलाइट बन जाएगा, तो ये स्टेटमेंट सही है। The pores and cavities of zeolite as well as size and shape of reactant decide the reaction taking place in the zeolite. जी हाँ, वहाँ जो कैविटीज है और जो केटाइन आने वाला है उसका साइज अप्रोप्रिएट होना चाहिए, तो ये भी स्टेटमेंट सही है। The cracking of hydrocarbon and isomerization reaction are catalyzed by zeolite in the petrochemical industries. Gasoline का प्रोडक्शन करते हैं ZSM5, ये वाला टाइप ऑफ जिओलाइट है, तो ये भी सही है, ये भी एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। Zeolite act as a molecular sievage and can separate the molecule of different size. अभी मैंने बोला अप्रोप्रिएट साइज का ही मॉलिक्यूल उसमें जाएगा, तो उससे ये भी कर सकते हैं। चारों ही स्टेटमेंट क्या है, सही है। नेक्स्ट, तो ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, crystalline iron third nitrate nonahydrate has a very pale violet color. When added to water, the crystalline dissolved to form a brown solution. तो कॉम्प्लेक्स आपको दिया हुआ है F E H two O six और ये प्लस थ्री, ये वाला, ये कॉम्प्लेक्स बनेगा। और ये बोल रहा है ये है आपका कलर जो है वो वॉयलेट कलर का है। जब आप इसमें वाटर ऐड करोगे तो H2O के साथ रिएक्शन करेगा तो कॉम्प्लेक्स बनेगा F E O H H two O five plus three और एच थ्री ओ प्लस, है ना, प्लस टू, ये वाला बनेगा। ये फर्दर वाटर से रिएक्ट करेगा तो बनाएगा एफ ई ओ एच का whole twice H two O four और ये प्लस वन और ये एच थ्री ओ प्लस। तो इन दोनों कॉम्प्लेक्स के कारण, एक तो इस कॉम्प्लेक्स के कारण और एक इस कॉम्प्लेक्स के कारण इसका कलर चेंज होगा, क्योंकि विजिबल रीजन का जो एनर्जी गैप है वो चेंज हो चुका है। पहले केवल H2O लिगेंड था, अब OH एक लिगेंड आया, यहां दो लिगेंड आए। इन दोनों कॉम्प्लेक्स के कारण इसका सॉल्यूशन का जो कलर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, ब्राउन सॉल्यूशन।
क्लियर? तो the brown colour is due to this and this, तो ये दोनों कॉम्प्लेक्स बने हैं, तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। Treatment of this brown solution with concentrate nitric acid yield a very pale blue violet solution. अगर मैं इस ब्लू सॉल्यूशन का कंसंट्रेट HNO3 से रिएक्ट करवा दूं तो ली चैटेलियर प्रिंसिपल ये बोल रहा है कि रिएक्शन किधर जाएगी, वापस से बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगी, लेफ्ट साइड में रिएक्शन जाएगी in presence of concentrate HNO3। तो कंसंट्रेट HNO3 में वापस, क्योंकि ये बेस है, ये एसिड है, ये बेस है, ये एसिड है, H प्लस लेगा, वापस उधर जाएगा, तो वॉयलेट कलर वापस से अराइज हो जाएगा। तो ये वाला भी, ये, ये वाला ये बोल रहा है pale violet solution will treatment brown solution with concentrated nitric acid in a very pale violet solution. तो देखो addition of HNO3 shift the equilibrium to right giving violet colour. तो राइट की तरफ नहीं जाएगा, किधर जाएगा, लेफ्ट की तरफ, इधर नहीं आएगा। तो ये वाला स्टेटमेंट गलत हो गया। फिर आगे बोल रहा है HCl के साथ रिएक्शन करवाइए, HCl के साथ कराओगे तो बनेगा FeCl4 माइनस, ये वाला कॉम्प्लेक्स बनेगा। तो ये बोल रहा है addition of HNO3 shift the equilibrium, ये वाला ये सही है, ये लेफ्ट की मैंने अभी एक्सप्लेन किया है, लेफ्ट साइड में जाएगा। और वॉयलेट कलर ये, ये वाला, ये इसका कलर कौन सा होता है, येलो, तो ये वाला भी सही है। क्वेश्चन को वापस से रीड कर ले, एक ब्राउन कलर का वॉयलेट कलर का कॉम्प्लेक्स है, वाटर डिसोल्व करोगे तो ये वॉयलेट कलर में चला जाएगा। HNO3 ऐड करोगे तो रिएक्शन वापस लेफ्ट साइड में आएगी, ली चैटेलियर प्रिंसिपल एक्सप्लेन करेगा, तो वापस से वॉयलेट कलर अपीयर हो जाएगा, तो थर्ड स्टेटमेंट सही हो जाएगा, फोर्थ गलत हो जाएगा। HCl की प्रेजेंस में कॉम्प्लेक्स कन्वर्ट हो जाएगा FeCl4 माइनस में, जिसका कलर होता है येलो, तो येलो कलर, ये वाला स्टेटमेंट भी सही है। तो इसका आंसर जो जाएगा वो जाएगा ए बी सी। ये भी सॉल्ट एनालिसिस का क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये था इनऑर्गेनिक पार्ट का। होपफुली आपने सॉल्यूशन को एंजॉय किया होगा, अच्छे से समझा होगा। Thank you.
ऑप्टिकली एक्टिव, यहाँ देखो कोई कायरल ही नहीं है, हम्म, ये तो हो गई सिमेट्री, ये भी खत्म है। यहाँ देखो ये हो गया अनसिमेट्रिकल है ना, और ये देखो कायरल हो गया, तो बी डी ऑप्टिकली एक्टिव पूछ रहा है ना, तो यहाँ सिमेट्रिकल की वजह से पीओएस आ गया, इस वजह से ये नहीं होगा, तो ऑप्टिकली एक्टिव कौन सा है, बी एंड डी। क्लियर है। यहां आ जाओ, थ्री क्लोरोटोलुइन, हम्म, एक्टिवेटिंग और, अ, हेलोजन लगा होगा तो कहां जाएगा, ऑर्थो और पैरा, तो यहां चला जाएगा पैरा और ये ऑर्थो, तो पैरा ऑर्थो कहां है, एक ये हो गया सी और ये हो गया बी, ठीक है। और अगर जो एक्सिस में ले लोगे कंसंट्रेट HNO3 H2SO4 तो डाई सब्स्टिट्यूटेड ये भी बन जाएगा, हम्म, तो B C D ortho para ले गए, और अगर जो एक्सिस में होगा तो ये भी बनने के चांस हो गए, तो मोर देन वन है तो इसको आंसर देना पड़ेगा अपने को, तो बी सी डी।
सही है ना, बी सी डी हो गया, क्लियर। तो यही क्वेश्चन थे, इसमें दो क्वेश्चन बड़े थे, वो भी आसान थे लेकिन वो करने में थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट में फिर इतना है कि आपने पेपर अच्छा किया है। हम्म, पेपर एक दो क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी था, नहीं तो और सब नॉर्मल थे। एक ये थोड़ा सा ध्यान कोई रखा होगा तो एक्सिस में हो गया, वह आंसर क्या, एक वो क्वेश्चन था एच टू पी डी सी वाली, उसकी बात हो गई है, ठीक है। तो नेक्स्ट में मिलते हैं, thank you.
Dear students, the below the plot pH or volume of NaOH added in acid base titration, correct statement among the following are. एक एसिड और बेस के बीच में अपने पास वॉल्यूम ऑफ NaOH। डियर स्टूडेंट्स, ये पहले स्टार्ट में देखने से ही लगता है कि ये टाइट्रेशन कर्व किसके बीच है, वीक एसिड, वीक एसिड और किसके बीच हो गया, weak acid and strong base, strong base के बीच में ये टाइट्रेशन कर्व हो गया। Weak acid just like a C S three C O H और ये किसके बीच हो गया, NaOH के बिटवीन ये टाइट्रेशन कर्व हो गया। और क्या बनेगा, इक्विवेलेंस पॉइंट्स पे C S three C O H, C S three C O N A plus क्या बन जाएगा, एच टू ओ बन जाएगा। अब इसके रिगार्डिंग अपने को पॉइंट गिवन है, उनको देखते हैं। Before the equivalence point, series of buffer solution determine the pH. बिल्कुल अलग-अलग सॉल्यूशन पे, जैसे मान लो इसके 10 इक्विवेलेंट हो गए, एक बार आप 1 इक्विवेलेंट बनाओगे तो ये 1 बनेगा और ये बनेगा, तो ये स्टेटमेंट अपने पास करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। Graph represent the, graph represent the titration of the strong acid with NaOH, no, strong acid की नहीं है, वीक एसिड का ग्राफ है, तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। The equivalence point hydrolysis of anion determine the pH. Equivalence point पे क्या बनेगा, C S three C O O N A बनेगा। तो इसे किस तरह से आयनाइज्ड होगा, C S three C O minus plus क्या होगा, एन ए प्लस। और हाइड्रोलिसिस में कौन पार्टिसिपेट करेगा, एसिड का एनाइन पार्टिसिपेट करेगा। तो ये वाला स्टेटमेंट भी क्या हो गया, सही स्टेटमेंट हो गया। After the equivalence point salt buffer solution determined, no, after the equivalence point एक तो सी एस थ्री सी ओ एच रहेगा और एक क्या कर रहे होंगे, NaOH, जो कि buffer solution C S three C O N A plus NaOH, जो कि बफर सॉल्यूशन नहीं होगा अपने पास ये वाला पॉइंट। तो कौन कौन से ऑप्शन सही हो गए, ए और सी ऑप्शन अपने पास करेक्ट ऑप्शन हो गए। Okay dear students, next The correct statement among the following are the probability density psi square for the hydrogen atom is 0 at r equal to 0. R equal to 0 पे न्यूक्लियस होता है हाइड्रोजन एटम में, और न्यूक्लियस होता है तो साई स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो ये वाली बात सही होगी। In the atom orbital have the same quantum number have different energy, नहीं, जिनकी क्वांटम नंबर सेम है उनकी एनर्जी भी क्या रहती है, सेम रहती है। एन और एल सेम हो गया तो एनर्जी भी क्या रहेगी, सेम रहेगी। इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। For the energy of the given orbital same principal quantum number decrease the atomic number of the decrease the atomic number of Z increases. Atomic number Z decrease होगा तो क्या हो जाएगा, बिल्कुल इंक्रीज होगा atomic number. Energy is equal to E is equal to minus thirteen point six Z square upon N square. बिल्कुल सही बात है। तो ये भी for the given atom number of the configuration have the maximum number of the parallel spin of the lowest energy than other orbital. बिल्कुल हुंड मैक्सिमम प्रिंसिपल का नियम है कि अगर सेम स्पिन वाले पैरेलल स्पिन वाले मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन होंगे तो उसकी एनर्जी क्या होगी, कम होगी। तो ये भी क्या हो गया, सही ऑप्शन हो गया। Okay students, paper complete. All the best for JEE Main and JEE Advance exam.